नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Doubtnut की इस वन शॉट की सीरीज में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आपके अमित भैया एक बारी आपके सामने फिर से हाजिर हैं एक नए चैप्टर के वन शॉट के साथ। तो हमारा चैप्टर कौन सा है? हमारा चैप्टर है यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। पहले भी पढ़ रखा होगा, मैंने बहुत सारे लेक्चर्स बना रखे हैं। तो हर लेक्चर में मैं कुछ ना कुछ नया ट्राई करने की कोशिश करता हूँ, नई तरीके से समझाता हूँ। तो इस लेक्चर में भी इस चैप्टर को मैं पूरा नए तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा, एक नए सिरे से समझाने की कोशिश करूंगा। वैसे कई सारे बच्चे मेरे को जानते भी होंगे, उन्होंने ये लेक्चर मेरे से पढ़ रखा होगा पहले। इसमें जो है आपको थोड़ा सा और नया, मैं कुछ और एडिशनल जो है बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। चलिए, so let's start this chapter. तो इस चैप्टर की हम बात करें तो मैंने आपको हमेशा बोलता हूं, एक बात हमेशा मैं आपको बोलता हूं, चाहे आप इतिहास पढ़ रहे हो, चाहे आप अर्थशास्त्र, चाहे आप नागरिक शास्त्र, एक्स वाई जेड कुछ भी पढ़ रहे हो, तो चैप्टर के ना नाम पे जाया करो हमेशा। नाम में पूरे चैप्टर का सार छुपा होता है, पूरी आउटलाइन जो है वो नाम में छुपी होती है पूरे चैप्टर की, है ना। तो चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। और इस चैप्टर की हम बात करें तो आपके इतिहास का पहला चैप्टर है। जब आप पहले सबसे पहले किताब खोलोगे तो आपको यही चैप्टर मिलेगा। और जब ये चैप्टर मिलेगा तो यहां पर बेसिकली किसकी बात हो रही है, एक शब्द का इस्तेमाल हुआ है यहां पर जो कि आपने पहले भी सुन रखा होगा, इसका नाम है राष्ट्रवाद। और राष्ट्रवाद कहां पर, कहां पर राष्ट्रवाद हो रहा है ये? तो यूरोप में। उदय मतलब किसी चीज का राइज होना, किसी चीज का उगना। अब यहां पर हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे क्या बेसिकली कि यूरोप में जो राष्ट्रवाद की भावना है, जो आज के टाइम पर पूरे दुनिया में है, हमारे भारत में भी आई थी, हमारे भारत में भी आई थी, उसका मैंने ऑलरेडी बता दिया है। जिन बच्चों ने भारत में राष्ट्रवाद चैप्टर नहीं देखा वो पढ़ लो जाके, उसमें मैंने बताया था आपको कि किस तरीके से हमारा जो राष्ट्रवाद था वो अलग था यूरोप के राष्ट्रवाद से। लेकिन यार राष्ट्रवाद के हम मतलब की हम बात करें तो राष्ट्रवाद होता क्या है भाई, क्या है राष्ट्रवाद? तो राष्ट्रवाद क्या होता है, देखो अगर किसी के शब्द के आगे वाद लग जाए या फिर अंग्रेजी में हम बोले आईएसएम लग जाए, नेशनलिज्म, जैसा आप अगर इंग्लिश में पढ़ोगे इस चैप्टर को तो इंग्लिश में इस चैप्टर का नाम है rise of nationalism in Europe, nationalism in India. तो ये जो वाद वाले शब्द हैं या फिर आईएसएम वाले जो शब्द हैं आपको सुनने को मिलते रहेंगे, जैसे उदारवाद, राष्ट्रवाद, साम्यवाद, विस्तारवाद। तो जब किसी भी शब्द के एंड में वाद लग जाए ना तो समझ लो वो एक विचारधारा है, वो किसी विचारधारा को बता रहा है। विचारधारा क्या होती है कि कोई भी विचार जिसको कोई एक पर्टिकुलर ग्रुप जो है फॉलो करता है, वो विचार जिससे लोग प्रभावित हैं, लोग काफी इंफ्लुएंस है उससे और उसको फॉलो कर रहे हैं, तो वो एक क्या बन जाती है, विचारधारा बन जाती है, आइडियोलॉजी बन जाती है वो। तो राष्ट्रवाद भी क्या है? राष्ट्रवाद भी एक विचारधारा है। अब देखो, एक तो यहां पर दो शब्द हैं, राष्ट्र प्लस वाद, तोड़ लिया करो शब्दों, शब्दों को। राष्ट्रवाद, राष्ट्र प्लस वाद, वाद मतलब एक विचारधारा, किससे संबंधित विचारधारा है? राष्ट्र से संबंधित विचारधारा है।
अच्छा, अब इसका मतलब क्या हुआ भाई कि देखो हम जो है, हम सब किसी ना किसी से प्रेम करते हैं, किसी ना किसी से जो है हम प्रेम करते हैं, और जब प्रेम हम करते हैं तो उसको नाम दे दिए जाते हैं अलग अलग, है ना। जैसे आप अपने माँ बाप से प्रेम करते होगे, आप अपने दोस्तों से प्रेम करते होंगे, प्रेमी प्रेम का वाला प्रेम अलग होता है वो भाई। और एक जो प्रेम होता है वो होता है राष्ट्र के लिए, उसको हम क्या बोल देते हैं, राष्ट्रवाद बोल देते हैं। और ये राष्ट्र के लिए प्रेम क्यों बढ़ता है अंदर से, क्यों बढ़ता है अंदर से? मतलब आप जब जिस देश में रह रहे हो, जैसे आप मान के चलो भारत में रह रहे हो, आपको, हमको, हम सबको जो है भारत से प्रेम है, जरूरत पड़ने पर हम जान भी दे सकते हैं अपने देश के लिए। अब ये जो भावना है आपके अंदर क्यों आई? हर चीज का कारण होता है ना, और हर चीज के पीछे पीछे कोई ना कोई रीजन होगा। अब यहां पर राष्ट्रवाद की जो भावना है आपके अंदर क्यों आई भाई? जैसे कोई विदेशी आपके घर में आएगा उसको ये भावना नहीं आएगी, उसको अपने देश के लिए भावना होगी, है ना। भले ही वो घूमने आएगा भारत में, लेकिन राष्ट्रवाद की भावना नहीं आएगी कि भाई हम भारत में हैं तो हम भारतीय नहीं है भाई, हम जिस देश के हैं उस देश की राष्ट्रवाद की भावना हमारे अंदर होगी। और हर नागरिक जो अपने देश से प्रेम करता है, ना सिर्फ भारत का, बाकी के जो दूसरे देश हैं उनके नागरिक भी अपने देश से प्रेम करते हैं भाई। अब यहां पर सवाल यह आता है कि भाई राष्ट्रवाद की भावना आती कहां से है? तो उसके कुछ ना कुछ कारण हो सकते हैं। या तो जहां आप रह रहे हो वहां एक पूरा समाज बनता है, आपको पता होगा, जहां आप रह रहे हैं, जहां पर समूह है पूरे लोगों का, वहां पर एक पूरा क्या बनता है, समाज बन जाता है। लोग रहते हैं, इकट्ठे रहने लगते हैं, आपस में इंटरेक्ट करते हैं, बातचीत होती है, रिश्ते बनाते हैं। और यहां पर क्या होता है, आप आप वहां पर एक समाज की का जो है आप एक उत्पत्ति होती है, वहां वहीं पे एक समाज की उत्पत्ति होती है, सोसाइटी डेवलप होती है। और वही जो समाज जो होता है, जब वो एक संस्कृति को साझा करता है या फिर एक साझा इतिहास है, जैसे हमारा एक साझा इतिहास है, हम सबको जो है अंग्रेजों ने परेशान किया है, तो ये हमारा इतिहास है भाई। और हमने साथ में मिलकर जो अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी, उसके बाद हमें क्या मिल गई, उसके बाद हमें आजादी मिल गई भाई। तो हमारा क्या भाई, हमने हमने जो अपनी हमने हमारा जो इतिहास है अंग्रेजों के टाइम से नहीं, उससे भी पहले के टाइम से, उससे पहले मुगल थे, उससे पहले बहुत सारे इन्वेजन हुए हम पे, बहुत सारे हमले हुए, हम लोग साथ में थे, तब भी साथ में थे, हमारे पुरखे जो थे वो साथ में थे, और अब तक हम साथ में हैं। और हमारा क्या एक साझा इतिहास है जो भारत में रह रहा है। और जब साझा इतिहास है तो कहीं ना कहीं हमारे देश के अंदर हमें प्रेम आता है कि भैया हम, हमारे पुरखे यहाँ पे रहते थे, हजारों सालों से रह रहे हैं, हम भी यहाँ रह रहे हैं, तो ये हमारी जमीन है, यहाँ पे हम पले बड़े हैं, यहाँ पे जो भी संस्कृति है। और संस्कृति की बात करें, संस्कृति होती क्या है कि भाई वहां का खान पान कैसा है, वहां पे पहनावा कैसा है, वहां का जो वहां के तीज त्योहार कैसे हैं। तो ये सारे जो पार्ट किसका, ये सारे ही जो पार्ट है वो किसका हो जाता है, संस्कृति का हिस्सा हो जाता है। संस्कृति का जो है यहाँ पर हिस्सा मान लिया जाता है। तो एक साझा संस्कृति भी होती है हमारी। आप जहां रहते हो वहां पर देखो, पड़ोस में अभी दिवाली आने वाली है, दिवाली पे जो है सभी लोग दिवाली का तीज त्योहार मनाएंगे। तो ये क्या है भाई, एक शेयर्ड कल्चर भी तो है भाई, संस्कृति भी तो साझा कर रहे हैं ना।
तो ये सब क्या है भाई? ये सब राष्ट्रवादी तो है। और ये सारी चीजों को मिलाकर जो है क्या बनता है? राष्ट्रवाद बनता है। और राष्ट्रवाद के लिए कोई एक वो कंडीशन नहीं होती, कुछ भी हो सकता है। भाषा के आधार पर राष्ट्रवाद हो सकता है, पहनावे के आधार पर। अब जैसे हम बात करें हमारे भाषा, हमारे भारत देश में तो ऐसा नहीं है कि भाषा के आधार पर राष्ट्रवाद है हमारे देश में, लेकिन हाँ अगर आप देखोगे दूसरे देशों में जैसे फ्रांस वगैरह में, तो यहाँ पर एक भाषा को भी एक राष्ट्रवाद का आधार बनाया गया। अभी हम पोलैंड की कहानी पढ़ेंगे, पोलैंड में भी भाषा को, पॉलिश भाषा को एक राष्ट्रवाद का हथियार बनाया गया। तो कुछ भी कहने का मतलब क्या है भाई, कुछ भी जो बहुत सारी जो चीजें हैं उनका आधार बनाकर जो है हमारे अंदर से जो अपने देश के लिए जहां पर रह रहे हो उस जमीन के लिए प्रेम उमड़ता है ना, उस चीज को हम क्या बोल देते हैं, राष्ट्रवाद बोल देते हैं। अब राष्ट्रवाद में बहुत ज्यादा मैंने बोल दिया, ठीक है ना, तो भाई समझ में आना चाहिए, बस चैप्टर का सार क्लियर होना चाहिए क्योंकि हम डिटेल में पढ़ रहे हैं इसमें। और इसका आगे एक लेक्चर और लाऊंगा मैं, इसमें तीस मिनट में जो है पूरा चैप्टर कंप्लीट करवाऊंगा रिवीजन की तरह, लेकिन इसमें जो है आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। अच्छा, अब राष्ट्रवाद का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। अब ये किसकी बात हो रही है, हमारे भारत देश की बात नहीं हो रही। मैंने पहले भी बोला भाई, अगर आपको भारत देश के राष्ट्रवाद के बारे में समझना है तो भारत में राष्ट्रवाद देख लो, वो बना दिया मैंने। अब बात कर लेते हैं यूरोप में राष्ट्रवाद की। अच्छा, यूरोप क्या है भाई? यूरोप कोई देश नहीं है, पहले समझो, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, स्पेशली हिंदी मीडियम वाले बच्चे, कि सर यूरोप क्या देश है, कहां पर है देश? यूरोप देश नहीं है, यूरोप एक महाद्वीप है। जैसे हमारे पूरे दुनिया में सात महाद्वीप है, सेवन कॉन्टिनेंट्स है। हम जिस महाद्वीप पर रहते हैं उसको एशिया नाम का महाद्वीप बोला जाता है। पाकिस्तान, बांग्लादेश, भारत, चाइना, है ना, और जो भी ये सेंट्रल एशिया वाले जितने भी अरब वगैरह, ये सब क्या है भाई, ये सब जो है यहाँ पर एशिया का पार्ट है। और एशिया दुनिया का सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है, सबसे बड़ा महाद्वीप है। अब वैसे ही एक महाद्वीप है, इसका नाम है यूरोप। अब यूरोप में कैसे राष्ट्रवाद की उत्पत्ति हुई, क्योंकि ये पहला चैप्टर है और कहीं ना कहीं जो राष्ट्रवाद जैसी जो चीज है पहले थी नहीं, आज से दो सौ ढाई सौ साल पहले इसका नाम निशान नहीं था, लेकिन ये फिर से कैसे आई है, किस तरीके से इसका विकास हुआ, तो उसमें जो है यूरोप का बहुत बड़ा योगदान है। और यूरोप की भी हम बात करें तो एक देश है फ्रांस, इसका भी जो है बहुत बड़ा योगदान है। तो अगर मैं यूरोप की बात करूं तो यूरोप, आज से मैं थोड़ा सा इसकी हिस्ट्री के बारे में बात करूं, आज से हजार साल पहले की हम बात करें, हजार तो बहुत ज्यादा बता दिया मैंने, आज छह सौ सात सौ साल पहले की भी हम बात करें तो ये यूरोप जो है इतना ज्यादा कोई एडवांस नहीं था, आज जितना है ना ये उतना ज्यादा एडवांस नहीं था। फिर यूरोप में क्या आता भाई, यूरोप क्या स्वर्ण युग की जो है यहां पर शुरुआत हो जाती है। आप देखोगे यूरोप में कि यहां पर अलग अलग आविष्कार होने लगते हैं, एक बोलते हैं ना रिनेसेंस पीरियड जो बोलते हैं सर। तो इसमें हुआ क्या बेसिकली, इसमें जो है नए नए जो है आविष्कार हुए, नई नई खोजें हुई, यहां पर लोग जो है पढ़ लिख गए। और जब लोग पढ़ लिख जाते हैं ना तो लोगों के अंदर सवाल आने लगते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। पहले क्या था, पहले राजा रजवाड़े हुआ करते थे। ऐसा माना जाता था कि अगर आप अपने राजा से प्रेम करते हो तो वो एक, वही एक राष्ट्रवाद है। दैविक सिद्धांत चला करता था बेसिकली कि ये जो राजा रजवाड़े हैं इनको देवताओं ने चुनकर भेजा है और जनता का काम है इनकी बात मानना। पहले ऐसा मानते थे लोग, लेकिन धीरे धीरे जब चीजें आगे बढ़ी, थोड़ा सा यूरोप जो है एडवांस होने लगा हर चीज में, तो यहाँ पर लोगों के मन में प्रश्न आने लगे कि हम जो है राजा के अंडर में क्यों काम करते हैं। एक पूरा समाज जो है बटा हुआ था, समाज की कुछ संरचना ऐसी थी, पूरा समाज ही जो है यूरोप में बटा हुआ था। और कहीं ना कहीं आपने पहले चैप्टर में पढ़ा है क्लास नौवीं में, फ्रांसीसी क्रांति याद करो, उसमें क्या था भाई, पूरा समाज जो था फ्रांस का वो तीन वर्गों में विभाजित था, प्रथम, द्वितीय, तृतीय। प्रथम में भाई चर्च वाले लोग आते थे, पादरी वर्ग था, द्वितीय में कुलीन वर्ग था, और तृतीय में जो किसान है और छोटे मोटे व्यापारी हैं और थोड़े बहुत जो पढ़े लिखे लोग हैं। बाद में तृतीय वर्ग से ही एक मध्यम वर्ग निकलता है। लेकिन उससे पहले की हम बात करें तो पूरा समाज बटा हुआ था भाई। और कहीं ना कहीं फ्रांसीसी क्रांति जो चैप्टर है उससे ही इस चैप्टर के तार जुड़े हुए हैं। हमारी कहानी कहां से शुरू होगी, जहां से वो चैप्टर खत्म हुआ था। तो मैंने कहा, हम कहां थे भाई, हम कहां थे, हम यूरोप पे थे। यूरोप का जो है स्वर्ण जो एक युग है वो शुरू हो जाता है, उसमें देखा जाता है कि अलग-अलग तरीके के यहां पर विकास देखने को मिलते हैं। इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन की खोज हो जाती है भाई, स्टीम इंजन वगैरह ये सब हो जाते हैं भाई, स्टीम इंजन और रेफ्रिजरेटर। और आप देखोगे यहाँ पर अलग-अलग जो बड़े-बड़े जो आप उस दार्शनिक लोग जो हैं, जैसे हम बात करें रूसो, मॉन्टेस्क्यू, है ना, ये सारे जो बड़े-बड़े राइटर हैं। फिर यहाँ पे आप देखोगे अभी ये कार्ल मार्क्स वगैरह हो गए, ये सब जो है आ जाते हैं भाई और अपने अपने विचारों से जो है आम जनता को प्रभावित करने लगते हैं। बोलते हैं भाई उठ खड़े हो भाई, ये जो मुट्ठी भर लोग हैं नब्बे परसेंट आबादी पे जो है कंट्रोल कर रहे हैं, और, और ये कंट्रोल क्यों कर रहे हैं, क्योंकि तुम होने दे रहे हो। तो ऐसे कई सारे विचारक आते हैं, होता है ना एक वैचारिक क्रांति जो होती है वो भी यहां पे फैलने लगती है। तो कई सारे जो है यूरोप में उस टाइम पर बदलाव हो रहे थे, और जब ये बदलाव हो रहे थे तो यहां पर एक बदलाव होता है कि लोगों के अंदर जो है एक राष्ट्रवाद की भावना आने लगती है और लोग जो है वो राजतंत्र के खिलाफ हो जाते हैं। राजतंत्र मतलब कि भाई राजा जो है रूल नहीं करेगा, राजा का राज नहीं होगा, राजा का तंत्र नहीं होगा। अब किसका तंत्र होगा? जनता का, जनतंत्र होगा, यानी कि एक लोकतांत्रिक देश की जो यहाँ पर नींव रखनी रखी जानी चाहिए। तो ये सारे जो विकास है ये यूरोप में देखने को मिल रहे थे। और यहां पर सबसे पहले इसकी झलक कहां देखने को मिलती है, तो सबसे पहले इसकी झलक देखने को मिलती है फ्रांस में। तभी आपने पढ़ा लास्ट चैप्टर में, अगर क्लास नाइन्थ की हम बात करें, पहला चैप्टर जो है इतिहास का, फ्रांसीसी क्रांति। अब वो चैप्टर जहां से खत्म हुआ था तो उसका थोड़ा सा याद दिलवा देता हूं आपको। तो पिछली क्लास का, पिछले चैप्टर का याद नहीं होगा अभी, तो पिछली क्लास की हम पिछले साल की बात कर रहे हैं, है ना। तो जिन बच्चों को इतिहास अच्छी लगती है तो उन्हें याद होगा। फ्रांसीसी क्रांति में आपने क्या पढ़ा था कि भैया सत्रह सौ नवासी में क्रांति हुई भाई, भगदड़ मच गई यहाँ पे। यहाँ पे हुआ क्या था बेसिकली, यहाँ पर स्टेट जनरल की मीटिंग बुलाई गई थी, याद करो, जिसमें जो है यहाँ पर लड़ाई हो गई थी इस बात पर कि भैया एक स्टेट का एक वोट नहीं होगा, एक इंसान का एक वोट होगा। तो यहां पर राजा मना कर देते हैं और यहां पर टेनिस कोर्ट में जाके भाई वो नेशनल असेंबली की जो यहां पर स्थापना कर देते हैं। वही जो नेशनल असेंबली जो होती है वो फ्रांस का संविधान बनाती है। आपने देखा भाई कितनी कितनी उथल पुथल हुई। और हमने लास्ट वो चैप्टर कहां खत्म किया था कि जब फिर से क्या होता है, फिर से राजतंत्र आ जाता है, फिर से क्या आ जाता है, फिर से जो तानाशाही आ जाती है फ्रांस में जब नेपोलियन आ जाता है, याद करो। तो कहीं ना कहीं अगर हम यूरोप में राष्ट्रवाद की हम बात करें तो उसके तार जो है सीधे सीधे कहां से जुड़े हुए हैं, सीधे सीधे जो है फ्रांस से जुड़े हुए हैं। और फ्रांस से जो है ये एक तरह की जो होता है चिंगारी लगती है, फिर चिंगारी वो आग में बदल जाती है, तो पूरे यूरोप में और पूरे यूरोप से पूरी दुनिया में ये चीज फैल गई। तो I hope आपको चैप्टर की जो आउटलाइन है, पूरा सार जो है वो बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गया होगा, है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखो मैं इतना डिटेल में इसलिए बता रहा हूं ताकि तुम्हें जो है आगे कोई दिक्कत ना हो। मैं कहानी की तरह बताता हूं और आप भी इसे कहानी की तरह ही लिया करो। आप दिक्कत ये होती है, कई सारे बच्चे कहते हैं कि सर समझ में नहीं आता, भूल जाते हैं। तो भैया मैं कैसे, मुझे कैसे याद है? अगर कोई भी चीज आप पांच से छह बारी, आठ बारी, दस बारी पढ़ लोगे तो भूलने के चांसेस कम हो जाते हैं। और मैं हमेशा बोलता हूं कि लिख लिख के जो है प्रैक्टिस किया करो। पढ़ते तो आप अखबार भी हो, न्यूज़पेपर भी हो, याद रखता है उसमें कुछ भी। मूवीज देखते हो आप, मूवीज में वैसे आपको पूरी स्टोरी याद होगी, लेकिन मैं आपसे बोलूं कि एक एक डायलॉग लिखना है आपको कॉपी पे, लिख दोगे? नहीं लिख पाओगे भाई आप, है ना। तो उससे, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, है ना। चलिए तो भाई यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। और जैसे आप अपना पहला चैप्टर खोलोगे, पहला जो किताब जो है बुक का भी पहला चैप्टर खोलोगे, ये पेंटिंग दिखेगी आपको, ncert की है बेसिकली पेंटिंग। फ्रेडरिक सोरो ने जो है पेंटिंग बनाई थी। <clears throat> और जब ये पेंटिंग बनाई भाई, तो यहाँ पे पेंटिंग में देख रहे हो ना, यहाँ पे आपको अलग अलग चित्र दिख रहे हैं। वैसे इस पेंटिंग का इतना ज्यादा क्वेश्चन नहीं आते, बस यही क्वेश्चन आ सकता है कि भाई किसने बनाई थी ये पेंटिंग। यहां पे आप देख रहे हो पूरी लाइन लगी हुई है, ये पूरी लाइन देख रहे हो, है ना। ये कुछ अवशेष पड़े हुए हैं, ये थोड़ा जल्दी पढ़ लेते हैं क्योंकि इससे संबंधित ज्यादा कुछ आता नहीं है, बस थोड़ा सा कनेक्ट कर पा रहा हूं। तो एक फ्रेडरिक सोरियो नाम के जो एक बहुत बड़े कलाकार थे, इन्होंने पेंटिंग बनाई थी भाई, 1848 की शायद बात है, तब बनाई थी ये पेंटिंग। अब यहां पर क्या हुआ भाई, यहां पर आप देख रहे हो ऊपर जो है बहुत सारे ये ईसा मसीह की तस्वीर है और बहुत सारे यहां पर फरिश्ते हैं जो आशीर्वाद दे रहे हैं। और ये क्या है भाई, ये आजादी की लड़ाई हो रही है, मतलब ये फ्रीडम की लड़ाई है। और ये जो मूर्ति है ना, ये स्वतंत्रता का प्रतीक है भाई, जो इसको क्रॉस करते हुए जा रहा है उसको मतलब आजादी मिल चुकी है। यहां पर जैसे कि आप देखोगे अमेरिका को आजादी मिल गई है, अमेरिका आगे निकल गया, अमेरिका, फ्रांस वगैरह इन सबको आजादी मिल गई है। जर्मनी अभी खड़ा हुआ है लाइन में, है ना। और, और जिन जिन देशों को आजादी चाहिए उनके झंडे भी आप देख सकते हो, देखो, है ना। तो यहां पर बेसिकली दिखाया क्या गया, और यहां पर ये देख रहे हो टूटे हुए अवशेष जो है ये किसके हैं भाई, ये टूटे हुए जो अवशेष पड़े हुए हैं ये राजतंत्र के हैं, मतलब राजाओं के हैं, ये राजाओं को उखाड़ के फेंक दिया गया है। तो ये सारी तस्वीर दिखा के कोशिश की गई है, कल्पना की गई है बेसिकली। एक होता है ना स्वप्नदर्शी कल्पना जो होती है कि यहां पर अब एक ऐसी समाज की व्यवस्था होगी जहां पर जो लोग होंगे स्वतंत्र होंगे, वर्ग, वर्गहीन समाज होगा, और यहां पर एक लोकतांत्रिक व्यवस्था जो है रखी जाएगी, एक गणराज्य की जो है यहां पर स्थापना की जाएगी। गणराज्य मतलब क्या होता है, जहां का जो हेड है वो इलेक्टेड है, वो चुना गया है, वो जनता के द्वारा चुना गया है। जैसे आप आज की बात करें तो जो समाज की कल्पना इनने की थी वो आज पूरी दुनिया वैसी ही है, ठीक वैसी की वैसी है, हमारा भारत भी वैसा ही है, क्योंकि हमारा भारत एक क्या है, गणराज्य है भाई, गणतांत्रिक देश हमारा, हमारा जो भारत है।
क्यों? क्योंकि हमारा जो हेड है, हमारा जो हेड है मतलब मुखिया जो है हमारा, वो इलेक्टेड होता है भाई, वो चुनकर जाता है। तो हमारे राष्ट्रपति जी जो हैं वो चुनकर जाते हैं भाई, सबसे ऊंचे वो राष्ट्रपति जी हैं, मतलब चुन के हम लोग तो नहीं चुनते, इनडायरेक्टली इलेक्शन होते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री को तो हम भी चुनते हैं ना। सरकार का हेड कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है भाई, तो उनको हम चुन चुन के भेजते हैं भाई। तो ये यहां पर क्या हुआ, इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ कि हमारा देश भी क्या है, गणराज्य है, और इसकी कल्पना फ्रेडरिक सोरियो ने 1848 में ही कर ली थी। समझ में आ गया? तो ये पेंटिंग के जरिए बस यही बताने की कोशिश की गई है। आगे बढ़ते हैं, हम अपना चैप्टर जो है शुरू कर लेते हैं। चैप्टर, चैप्टर क्या है भाई? तो यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय है ना। यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय की हम बात करें तो यहां पर ये जो चैप्टर आप देखोगे तो यहां पर देखो <clears throat> पहली पेंटिंग की बात हमने कर ली, पेंटिंग की बात हमने डिटेल में कर ली है। और ये सारी जो चीजें हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, है ना। एक शक्ति के रूप में जो राष्ट्रवाद का विकास हुआ, एक शक्ति के रूप में जो है राष्ट्रवाद का विकास हुआ, और फ्रांस, और पहली जो उसकी झलक देखने को मिलती है, पहली झलक कहां देखने को मिलती है? फ्रांस में। और यहां पर एक राष्ट्र राज की जो है अवधारणा का विकास हुआ। राष्ट्र राज मतलब जो आज आप, आज के टाइम पर आप देख रहे हो, राष्ट्र राज क्या होता है? मतलब हम अपने देश को क्या मानते हैं, एक अपने देश को हम एक राज्य मानते हैं। देश है हमारा, एक राष्ट्र के रूप में हम उसे रिकॉग्नाइज करते हैं, और हम जो वहां पे लोग रह रहे हैं वो उस राष्ट्र का ही हिस्सा है। जैसा आज हम मानते हैं भाई भारत हमारा देश है, दुनिया में आप कहीं भी चले जाओ, बताओगे क्या भाई, क्या यूपी से हैं कि भारत से हैं? आप यही तो बोलोगे हम भारत से हैं। समझ में आ गया ना? तो वो क्या है भाई, एक राष्ट्र राज है। तो यहां पर राष्ट्र राज की जो अवधारणा है उसका विकास भी धीरे धीरे हो रहा था। समझ में आया? आगे बढ़ते हैं और यहां पर आप देखोगे ये क्या है भाई, ये यूरोप है, है ना, ये यूरोप है, पूरा यूरोप देखो, ये देखो ये फ्रांस है जहां से चिंगारी उठी थी, ये फ्रांस है यहां से चिंगारी उठी, और ये देखोगे Germany, Austria Hungary, Switzerland, Italy, Belgium, है ना, और ये देखो इधर जाओगे आप ग्रेट ब्रिटेन, इन सब की कहानी जो आप पढ़ने वाले हो। तो यहां से उथल पुथल होती है और ये पूरे यूरोप में जो है फैल जाती है। पूरा यूरोप दिख रहा है आपको, ये देखो ये पूरा यूरोप है, देखो ये पूरा जो है आपको यूरोप दिख रहा होगा। ये आधा कुछ हिस्सा जो है यूरोप का, रशिया का यूरोप में आ जाता है, यूरोप, रशिया का कुछ हिस्सा एशिया में आता है, कुछ हिस्सा जो है यहाँ पर यूरोप में भी आता है। तो यहां पर देखो यहाँ पे उथल पुथल हो रही थी, इसी की हम बात करने वाले हैं, इसी की पूरे चैप्टर में हम जो है बात करेंगे, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं फ्रांसीसी क्रांति के बारे में, क्योंकि मैंने आपको बोला था कि फ्रांसीसी क्रांति हुई, उसके आगे क्या हुआ, लोगों के विचार कैसे बदले, तो उसकी हम बात कर लेते हैं। तो, तो सत्रह सौ नवासी में क्या हुआ, यहां पे सत्ता का जो है स्थानांतरण राजतंत्र से प्रजातंत्र, सत्ता को जो है चुन लिया गया। पहले क्या हुआ भाई, पहले वहां पर राजतंत्र था, लुई सोलहवें को हटा दिया गया, और यहां पर होता क्या है, प्रजातंत्र का जो है यहां पर प्रजातंत्र की नींव रखी जाती है यहां पर। ये तो आप, आपको ऑलरेडी पता चल गया, ठीक है। चलिए <clears throat> अब यहां पर किसकी बात हो रही थी, संप्रभुता की बात हो रही थी, सामूहिक पहचान विकसित करने की बात हो रही थी, यूरोप को निरंकुशता से मुक्त करने की बात हो रही थी, और जैकोबिन क्लब की जो स्थापना हुई। तो यहां पर आपने देखा, अगर आपने फ्रांसीसी क्रांति चैप्टर पढ़ा है तो आपने देखा ये सारे जो है डेवलपमेंट्स हुए वहां पर। एक तो बात, बात करी गई संप्रभुता की। संप्रभुता क्या होती है, इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं सोवरेन, कि हम जो है इंडिपेंडेंटली यानी स्वतंत्र रूप से जो है कोई भी निर्णय ले सकते हैं, कोई भारी शक्ति का जो है हम पर कोई दबाव नहीं होगा, उसको हम बोलते हैं संप्रभुता।
है ना। और उसके बाद आपने देखा एक सामूहिक पहचान विकसित करने की कोशिश की गई। अब सामूहिक पहचान विकसित कैसे की गई वो हम आगे पढ़ेंगे कि हम सब एक हैं, अलग नहीं है। तीसरी चीज क्या हुई, यूरोप को जो है निरंकुशता से मुक्त करना, करने की जो है यहां पर पहल हुई थी। निरंकुशता मतलब वहां का जो राजा था लुई सोलहवां, वो निरंकुश था, उस पर किसी का अंकुश नहीं था, किसी की रोक नहीं थी, वो अपने मनमानी ढंग से जो है निर्णय लिया करता था, उसका अंत हो गया था। देखा आपने फ्रांसीसी क्रांति में। और यहां पर आपको याद होगा जैकोबियन क्लब की भी स्थापना की गई थी। रॉबेस्पियर, मैक्स, मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर करके एक नेता था इसका, वो नेता बना उसका, हालांकि एक साल बाद उसको जो है फांसी पे लटका दिया गया था, मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर को, है ना। उसके बाद देखोगे डायरेक्टरी का रूल आता है, डायरेक्टली चला नहीं पाती। उसके बाद देखोगे आप नेपोलियन का जो है रूल आ जाता है, नेपोलियन राज करता है 1815 तक। तो वहीं से हमारी कहानी जो शुरू होगी। अब यहां पे एक, यहां पे सबसे बड़ी बात यह है कि हाँ, फ्रांस ने, फ्रांस ने कौन कौन से कदम उठाए इस भावना को उजागर करने के लिए, फ्रांस ने कौन कौन से कदम उठाए जिससे कि जो है वहां के लोग जो थे ये सारे कुछ सोच पा रहे थे, तो उसकी हम बात कर लेते हैं। तो देखो यहां पे राष्ट्र की जो है भावना की रचना कैसे हुई फ्रांस में। तो देखो क्रांतिकारियों ने लोगों में एक साझा पहचान की भावना स्थापित करने के लिए कई कदम उठाए, उनमें से कुछ निम्नलिखित है। जो वहां के राष्ट्र क्रांतिकारी लोग थे, जो क्रांति क्रांतिकारी लोग मतलब क्या होता है, क्रांति मतलब बदलाव लाना। जो बदलाव लोग ला रहे थे, राजा को हटाने की कोशिश कर रहे थे, जो एक राजतंत्र के खिलाफ थे जो लोग, वो क्या कर रहे थे भाई, वो एक साझा पहचान की भावना को स्थापित करने के लिए बहुत सारे कदम उठाए इन लोगों ने। फ्रांस की ही बात कर रहा हूं मैं, भटक मत जाना, अभी मैं फ्रांस की ही बात कर रहा हूं। तो क्या क्या कदम उठाए इस राष्ट्रवाद की भावना को उजागर करने के लिए? पहला, यहां पर पितृभूमि और नागरिकों के लिए जो है अलग अलग शब्दों का इस्तेमाल हुआ, जैसे कि ला पैत्रे, पितृभूमि, जैसे हम बोलते हैं ना भारत माता की जब हमारे भारत माता है तो इनके यहां पर पितृभूमि हो गई। और नागरिकों को यहां पर एक अलग नाम दिया गया, बोला गया ला सटोरन, ला सटोरन जो है नागरिकों को बोला गया, और ला पैत्रे जो है यहाँ की पितृभूमि को जो है पितृभूमि को बोला गया। ये हालांकि इससे क्या हुआ भाई, इससे बेसिकली एक राष्ट्रवाद की जो भावना है कि हमारे देश जो है क्या है भाई, ला पैत्रे, पितृभूमि, जैसे हम बोलते हैं ना भारत माता की जय, है ना, ला सिटोरन इनके नागरिक थे। और क्या क्या किया इन्होंने, फ्रांसीसी झंडा भाई, झंडा जो होता है किसी भी देश का वो बहुत महत्वपूर्ण होता है। कोई भी अगर आप गेम देखते हो, ओलंपिक हो गए, चाहे क्रिकेट वर्ल्ड कप हो गया, कुछ भी हो गया, वहां पर होता है ना कि भाई मैच शुरू होने से पहले <clears throat> राष्ट्रगान होता है भाई। उसके बाद आप देखोगे उधर दोनों कंट्रीज के फ्लैग भी होते हैं, फ्लैग्स होते हैं ना। तो यहां पर जो झंडा जो होता है वो भी एक राष्ट्र को रिप्रेजेंट करता है, एक नेशन को रिप्रेजेंट करता है। तो किसी भी देश के जो झंडे की जो है बहुत बड़ा जो है महत्वपूर्ण रोल निभाता है। तो हमारे भारत का भी झंडा है भाई, है ना। और वैसे ही जो है यहाँ पर फ्रांसीसी झंडे को जो है यहाँ पर लाया गया, है ना। और जितने भी आप देखोगे राजा के कुछ जो राजा के खुद के जो कुछ झंडे हुआ करते थे, खुद के उनके जो कुछ राजतांत्रिक चिन्ह हुआ जो करते थे, उनको हटा दिया गया। कुछ भी नहीं चलेगा, बस देश का एक झंडा होगा, है ना, फ्रांसीसी झंडा। और क्या किया इन्होंने, और इन्होंने एक केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था को जो है लागू किया। ये इसका मतलब क्या हुआ, केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था, सेंट्रलाइज सिस्टम। अब तक क्या था भाई, अब तक अगर हम बात करें फ्रांस में तो कुछ वैसा नहीं था, न्यायपालिका, विधायिका, यहाँ पर कार्यपालिका, जैसे होता है ना जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर। अब जैसे किसी भी चीज को आपको अगर प्रशासनिक व्यवस्था में लाना है, उसको एडमिनिस्टर करना है, आपको मैनेज करना है उसे आपको, तो आपको पूरा एक सेंट्रलाइज सिस्टम बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पर एक प्रॉपर जो है यहाँ पर एक केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था बनाई गई, हर चीज को जो यहाँ पर स्थापित किया गया, यहाँ पर न्यायपालिका बनाई गई है ना, मतलब पूरा फ्रांस जो है यहाँ पर गवर्न किया जाएगा, एक सेंट्रलाइज सिस्टम जो है डेवलप किया, मतलब एक नेशनल असेंबली बनाई और वो नेशनल असेंबली जो होगी पूरे फ्रांस को जो है कंट्रोल करेगी, और वो जो नेशनल असेंबली होगी वो चुनकर ही जाएगी। तो उसका मतलब क्या हुआ, एक जो है यहाँ पर केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था को जो है यहाँ पर गठन किया गया। ठीक है, अब आप देखोगे एक बदलाव और हुआ यहाँ पर, जो स्टेट जनरल को जो है सक्रिय नागरिक द्वारा चुना जाएगा। समझो समझो समझो, अब थोड़ा सा आपको पीछे जाना पड़ेगा, पीछे जाओ फिर से। फ्रांसीसी क्रांति में मैंने आप, आपको बताया था स्टेट जनरल हुआ करती थी, तीन थे भाई, प्रथम वर्ग, द्वितीय वर्ग, तृतीय वर्ग। जब भी राजा को टैक्स बढ़ाने होते थे तो तीनों वर्गों की मीटिंग बुलाई जाती थी, स्टेट जनरल बोलते थे उसे, याद करो, कुछ याद आया? अब वहाँ पे जब तीनों वर्गों की मीटिंग बुलाई जाती थी उसमें वोटिंग होती थी और एक स्टेट का एक ही वोट हुआ करता था। तो यहाँ पे होता क्या था भाई, तीसरे स्टेट वाले हमेशा पीछे रह जाया करते थे। यहाँ पे विरोध हुआ, आपको याद होगा, और उन्होंने बोला कि भाई स्टेट का वोट नहीं होना चाहिए, हर नागरिक का वोट होना चाहिए, मतलब जितने भी आते हैं, मतलब जैसे 600 लोग आए हैं, 600 लोग आए हैं, तो इन सबका जो है वोट होना चाहिए। तो यहाँ पर राजा ने मना कर दिया था, याद करो। अब जब राजा ने मना कर दिया तो यहाँ पर क्या हो गया, विद्रोह हो गया, और इन्होंने खुद की जो है नेशनल असेंबली बना दी। तो यहाँ पर वही बात हो रही है, स्टेट जनरल को सक्रिय नागरिकों द्वारा चुना जाएगा। अब वो जो स्टेट जनरल थी वो स्टेट जनरल नहीं रही, अब वो नेशनल असेंबली बन गई थी, उसका नाम बदल गया था। और ये जो नेशनल असेंबली थी इसको जो है सक्रिय नागरिकों द्वारा जो है चुना जाएगा। ये सारी बातें हमने फ्रांसीसी क्रांति में पढ़ी गई। सक्रिय नागरिक कौन थे? जो 25 साल से ऊपर के थे, जिनके पास संपत्ति थी, जो टैक्स पे करा करते थे और जो पढ़े लिखे थे, इनको जो है यहाँ पर सक्रिय नागरिक बोला गया। ना महिलाओं को अधिकार दिए इन्होंने, ना जो है अनपढ़ लोगों को अधिकार दिए, या फिर जो गरीब लोग थे ना उनको अधिकार मिला वोट डालने का। सिर्फ सक्रिय नागरिक ही जो है इनको चुनेगा, ये जो असेंबली के मेंबर्स हैं इनको चुनेगा, है ना। तो ये बदलाव हुआ। और क्या हुआ भाई, यहां पर एक भाषा को भी एक आधार बनाया गया, फ्रेंच भाषा को यहां पर लाया गया और फ्रेंच भाषा ही पूरे फ्रांस में बोली जाएगी, दूसरी कोई भाषा नहीं बोली जाएगी। मतलब यहां पे एक भाषा को भी राष्ट्रवाद का आधार बनाया, और भाषा भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कहीं ना कहीं पूरे देश में राष्ट्रवाद को लाने में। हालाँकि भारत के केस में सही नहीं है, भारत में अलग अलग भाषाएँ हैं, अन्य अन्य भाषाएँ हैं, लेकिन हाँ फिर भी भाषा की हम बात करें तो यहाँ पर भाषा भी एक बहुत ही जरूरी जो रोल है वो अदा करती है। अगला क्या किया भाई, राष्ट्रीय गीत। भाई फ्रांस का एक नया राष्ट्रीय गीत आ गया, मार्च लेकर के, याद होगा फ्रांसीसी क्रांति में अपना पढ़ा होगा, है ना, मार्च लेकर के इनका एक राष्ट्रीय गीत आया, राष्ट्रगान आया यहाँ पे, नेशनल एंथम आया। भार और मापन की जो है मानक पद्धति यहाँ पर बनाई गई। मतलब अब तक क्या था, अब तक जो है फ्रांस में अलग अलग जगह भार और मापन, मतलब चीजों को, चीजों का जो भार है और चीजों को जो नापने की जो प्रक्रिया है, जो मापने की जो प्रक्रिया है, वो अलग अलग हुई हुआ करती थी। जैसे कहीं एक लीटर का मतलब नौ सौ नौ सौ ग्राम ही हो गया, है ना, ऐसा होता है ना अलग अलग जगह। जैसे आप एक लीटर कोई चीज ला रहे हो, वो जो एक लीटर है वो किसी और की नजर में कुछ और है, कहीं और आप जाओगे तो वहां पे उसको अलग तरीके से नापा जा रहा है। तो हर जगह जो है अलग अलग यहाँ पर भार और मानव पद्धति हुआ करती थी, उन सबको जो है एक कर दिया गया कि भैया एक किलो मतलब एक किलो, तो अपने हिसाब से नहीं चलोगे। तो ये सारे जो है यहां पर फ्रांस में बदलाव देखने को मिले, ये सारी जो चीजें वो देखने को मिली। इसके जरिए जो है उनके राष्ट्र में जो है उनके राष्ट्र में एक राष्ट्रवाद की भावना देखने को मिलती है। तो I hope आपको इतनी जो चीजें हैं वो बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होंगी, है ना। बहुत ही कहानी की तरह समझा रहा हूं मैं, तो आपको समझ में आनी चाहिए, अगर नहीं आए तो एक बार फिर से देख लेना, समझ में आ जाएगी। आगे बात कर लेते हैं, अब यहां पर बात करते हैं नेपोलियन की। तो आपको याद होगा फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी में शुरू हुई थी। मैं बार बार उस चैप्टर से कनेक्ट करवाऊंगा क्योंकि जुड़े हुए हैं सारी चीजें, अलग अलग नहीं पढ़ना, सबको जोड़कर ही पढ़ना है। सत्रह सौ नवासी में क्रांति हुई थी और आपने देखा कि सत्रह सौ निन्यानवे में ये जो राजनीतिक सत्ता होती है उस पर जो है नेपोलियन का नियंत्रण आ जाता है, क्योंकि डायरेक्टरी जो होती है वो फ्रांस को चला नहीं पाती ठीक से, आपस में लड़ने लगते हैं लोग। अब आपने देखा कि अठारह सौ चार तक, अठारह सौ चार तक जो नेपोलियन जो होता है यहां का राजा बन जाता है, फ्रांस का राजा बन जाता है। और ना सिर्फ फ्रांस का बनता है, वो फ्रांस के आसपास की जो भी क्षेत्र होते हैं उन पर भी कब्जा कर लेता है, स्विट्जरलैंड, पोलैंड वगैरह, और कुछ पार्ट जो है होता है ये जर्मनी का कुछ पार्ट कब्जा लेता है, बहुत सारे पार्ट्स को जो है कब्जा कर लेता है, है ना। और जब नेपोलियन आया तो यहां पर लोगों को लगा कि भाई ये हीरो है, ये कुछ ना कुछ अच्छा करेगा, और सही भी बात थी भाई, इसने काफी सारे कदम ऐसे उठाए जिनसे लोगों का भला भी हुआ। लेकिन होता है ना कि भाई नायक नहीं खलनायक हूं मैं, तो इसने बाद में अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए, कुछ अच्छी चीजें लाई है और कुछ बेकार चीज लाया। और यहां पर सबसे बड़ी बात क्या थी भाई, जब ये और दूसरे देशों में जो है कब्जा कर रहा था तो वहां पर जो लोग थे उनका एक मिश्रित इसके रिव्यूज थे, मतलब मिश्रित मतलब एक मिक्स्ड रिव्यूज जो होते हैं ना कि कुछ, कुछ लोग कहते थे अच्छा है, कुछ लोग कहते थे बुरा है, तो एक मिक्स्ड रिव्यूज जो है इसको लेके रहा करते थे। अब भाई जब ये आया फ्रांस में तो यहां पर राजनीतिक शक्ति प्राप्त हो गई इसको सत्रह सौ निन्यानवे में, और अठारह सौ चार में जो है इसने अपने आप को फ्रांस का राजा घोषित कर दिया। और अठारह सौ चार से अठारह सौ पंद्रह तक जो है इसने क्या किया, फ्रांस पर रूल किया। और अठारह सौ पंद्रह में जो वाटरलू का युद्ध होता है उसमें इसकी हार हो जाती है। उसकी कहानी हम जानेंगे, पहले ही जान लेते हैं कि जब ये नेपोलियन राजा बना तो ये नेपोलियन कोड करके जो है लाया। नेपोलियन कोड मतलब नेपोलियन ने जो नियम कानून बनाए थे अपने राज्य को चलाने के लिए, उसको क्या बोला गया, उसको बोला गया नेपोलियन कोड या फिर नेपोलियन संहिता, या फिर इसको सिविल कोड भी बोला जाता है। तो सारी बातें एक ही है, नेपोलियन कोड बोल लो चाहे चाहे इसको नेपोलियन संहिता बोल लो। तो बेसिकली ये सिंपल सा इसका मतलब क्या है कि अब नेपोलियन जहां जहां कब्जा करके बैठा हुआ है, जहां जहां का वो राजा है, वहां पे जिस प्रकार से प्रशासन चलाया जाएगा, जो भी नियम कानून बनाए जाएंगे, उसको क्या बोला गया, उसको बोला गया नेपोलियन कोड। सिंपल सी भाषा में अगर मैं बात करूं तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसने पहला चीज, पहली चीज क्या करी कि जन्म के आधार पर, अच्छी चीज बता रहा हूं, जन्म के आधार पर जो है इसने जितने भी विशेष अधिकार थे उसको समाप्त कर दिया। तो याद करो भाई, फ्रांसीसी क्रांति हमने पढ़ी थी ना, हमने बोला था कि भाई प्रथम वर्ग जो था और द्वितीय वर्ग जो था इसको बहुत तरह की जो है विशेष अधिकार प्राप्त थे, टैक्स नहीं पे करना पड़ता था। इसने ये सब कुछ कैंसिल कर दिया कि भैया सब बराबर हैं, ना कोई प्रथम स्टेट है ना द्वितीय स्टेट तृतीय स्टेट, सब जो है बराबर हैं कानून की नजरों में और राजा की नजरों में, सबको टैक्स देना पड़ेगा अगर रहना है तो। तो इसने जन्म से मिलने वाले जो विशेष अधिकार जो है, जो प्रिविलेजेस हैं, उनको हटा दिया। और क्या किया इसने, दूसरा अच्छा बदलाव क्या किया, नागरिकों को जो है समान हैसियत प्रदान की। समान हैसियत मतलब सब बराबर है, कोई छोटा बड़ा नहीं है। तीसरा चीज भाई, संपत्ति के आधार को जो है पुख्ता किया कि भैया आपके पास संपत्ति है तो आपको कोई संपत्ति छीन नहीं सकता भाई, उसका एक जो आधार होता है, बेस जो होता है, मजबूत कर दिया उसने। और क्या किया इसने, हाँ सबसे इंपॉर्टेंट काम जो किया कि देखो कोई भी देश में अगर आपको व्यापार अच्छे से करना है तो उस देश का यातायात और संचार मजबूत होना चाहिए। और ये जो चीज है वो नेपोलियन को समझ में आ गई। आज के टाइम पर हम बात करें तो आज के टाइम पर भाई रेलवे जो है बहुत जरूरी यातायात का साधन है, एरोप्लेन हो गया, बसें हो गई। आज ये रुक जाएं तो हमारी पूरी अर्थव्यवस्था रुक जाएगी और हमारी अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी बोली, बोली जाती है। तभी एक चैप्टर भी है life line of the national economy, पढ़ोगे आप, इसमें यही बताया गया है कि ये जो जितने भी ट्रांसपोर्टेशन और ये जो संचार कम्युनिकेशन जो होता है ये किसी भी देश की अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी होता है। तो ये बात नेपोलियन को समझ में आ गई थी। और अगर नेपोलियन को समझ में आ गई यहां पर, तो नेपोलियन ने क्या किया, नेपोलियन ने यातायात और संचार के जो साधन थे उनको मजबूत बनाया। आज चाइना मजबूत क्यों है हमसे? क्योंकि चाइना जो है लद्दाख, लद्दाख तक उसने क्या कर लिया भाई, लद्दाख तक उसने बुलेट ट्रेन बिछा ली है, बुलेट ट्रेन की जो लाइनें हैं वो बिछा ली है उसने। अब इनकेस यहां पर सब समय का खेल होता है, इनकेस खुदा ना खास्ता आगे युद्ध हो जाए तो चाइना क्या करेगा भाई, चाइना तो बुलेट ट्रेन से पूरे हथियार वगैरह जल्दी से ले आएगा, और हम क्या है भाई, हम अभी भी सड़कें बना रहे हैं वहां पर, है ना। तो यहां पर समझने वाली बात क्या है कि यातायात और संचार जो होते हैं वो किसी भी देश की अर्थव्यवस्था में बहुत बड़ा रोल अदा करते हैं। <clears throat> और क्या किया इसने भाई, सामंत, सबसे बड़ी बात क्या की इसने, अच्छी चीज, सामंती व्यवस्था को जो है खत्म कर दिया। सामंती व्यवस्था क्या होती है भाई, फ्यूडलिज्म बोलते हैं इसे हम। पहले आपको पता होगा कि बड़े-बड़े खेत हुआ करते थे, बड़े-बड़े जमीनें हुआ करती थी, इन पर जो है सामंत रूल किया करते थे और सामंत के अंडर में जो है यहाँ पर किसान वगैरह जो है काम किया करते थे। जो सामंती व्यवस्था थी इसको इसने बिल्कुल खत्म कर दिया। और यहाँ पर जो ये जो दास्ता सिस्टम जो होता है, है ना, दास और जागीरी सिस्टम जो होता है, इसमें ये जो मजदूर होते हैं काम करते हैं बेचारे, है ना, <clears throat> किसी के अंडर में, और उनको पैसा वैसा नहीं दिया जाता, बनुआ मजदूरी जो होती है बेसिकली बोलते हैं बनुआ मजदूरी, इसको जो है इसने खत्म कर दिया। कुछ अच्छी चीजें हैं, है ना। और यहां पर एक समान कानून और मानव मा, एक, एक समान जो है मानक पद्धति को जो यहाँ पर लाया। सभी जगह जो है एक समान मानक पद्धति होगी भार और माप की, और एक समान सबके लिए कानून होगा, कोई ना अमीर होगा कोई ना गरीब होगा। ये तो थी अच्छी चीजें। अब यहाँ पर बुरी चीजें क्या थी वो मैं लिख के नहीं लाया, ऐसी मौजमानी बता देता हूं। कुछ इसने बुरे बुरे काम भी किए, जैसे कि इसने महिलाओं को कोई भी अधिकार नहीं दिए, महिलाओं को कोई भी अधिकार नहीं मिलेगा। दूसरा इसने क्या किया भाई, दूसरा इसने किया कि जबरन भर्ती करनी शुरू कर दी इसने।
मतलब हमारा मन नहीं है फिर भी तुम्हें जो है सेना में जाना पड़ेगा। अरे भैया मन तो होना चाहिए कि तुम जबरदस्ती ले जाओगे। तो उसने जबरदस्ती जो है यहां पर अपने ही नागरिकों को सेना में भर्ती करना शुरू कर दिया। तीसरी चीज इसने की सेंसरशिप। सेंसरशिप क्या होती है भाई? कि जैसा कोई भी अखबार छापा जाएगा, कोई भी किताब छापी जाएगी, अगर उसमें सरकार के खिलाफ कुछ लिखा हुआ है तो सबसे पहले वो नेपोलियन की नजरों से होती हुई जाएगी और नेपोलियन को लगेगा कि ये सरकार के खिलाफ है, मेरे खिलाफ है, तो उस पर कैंची चल जाएगी या फिर उसको हटा दिया जाएगा। तो उसको बोलते हैं सेंसरशिप। तो यहाँ पे सेंसरशिप लगाया, मतलब जनता को सब सिर्फ अच्छा ही अच्छा सुनाई देना चाहिए। और भाई मीडिया जो है भाई चौथा पिलर होता है देश में। देश की जो लोकतांत्रिक देश जो होते हैं उसकी जो नींव होती है उसमें चौथा जो पिलर होता है, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका के बाद चौथा पिलर मीडिया का ही होता है भाई। और तुमने मीडिया वालों को ही जो है मन लगा दिया, सेंसरशिप लगा दी। तो ये सारे जो काम है वो गलत गलत किए इसने, है ना। तो लोगों को जल्दी समझ में आ गया भैया ये इतने अच्छे नहीं है, खराब भी हैं, है ना। तो ये बात हमने कर ली किसकी भाई, नेपोलियन के बारे में। <clears throat> ये नेपोलियन की कहानी यहां तक हो गई है। अब यहां तक थोड़ा थम जाओ, अब थोड़ा प्रोसेस कर लो, मैंने बोला क्या अब तक, और नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से यहां तक वीडियो देख लो, है ना। अब हम बात कर लेते हैं और चीजों को कनेक्ट करते हैं ना, ना देखो चीजें सारी जुड़ी हुई हैं और वो कनेक्ट करवाने का काम जो है मैं करूंगा, लेकिन तुम्हें यह ध्यान देना है चीजें सारी समझ में आनी चाहिए आपको, है ना। अब यहां पे यहां पे बात कर लेते हैं किसकी, यूरोप में राष्ट्रवाद के निर्माण की। अब यूरोप में राष्ट्रवाद का निर्माण कैसे हुआ, कौन सी परिस्थितियां थी उस टाइम पर कि यूरोप में उस टाइम पर राष्ट्रवाद का निर्माण हुआ, उसके बारे में थोड़ी सी जो है हम चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। <clears throat> चलिए अब वैसे हम बात करें यूरोप में, यूरोप में पहली बात तो आज से हम बात करें 200, 250, 300 साल पहले कोई भी राष्ट्र जैसी कोई चीज नहीं हुआ करती थी। राष्ट्र मतलब आज के टाइम पर राष्ट्र देख रहे हो, हमारा भारत क्या एक राष्ट्र है भाई। आज के टाइम पर तो सारे देश जो है ज्यादातर वो कैसे हैं, वो राष्ट्र है भाई, नेशन है वो, प्रॉपर वहां की जनता रह रही है, उनको नागरिकता प्राप्त है। जैसे आप जाओगे कहीं पे क्या बोलोगे, हम भारतीय नागरिक हैं। सिटीजनशिप कहां की है आपके पास, भारत की है। तो ऐसे हम बात करें आज से बहुत पहले की, तो पहले कोई भी राज नहीं हुआ, राष्ट्र नहीं हुआ करते थे। पहले राज्य थे, साम्राज्य हुआ करते थे, उनमें राजा जो है रूल करते थे, जैसे बुर्बो राजवंश, हैप्सबर्ग राजवंश, जैसे हम भारत की बात करें मुगल राजवंश, मराठा, तो ये सब क्या है भाई, ये सब राजवंश थे, पहले साम्राज्य हुआ करते थे, राष्ट्र ऐसी कोई चीज नहीं थी। और अगर मैं यूरोप के समाज की हम बात करें तो यूरोप का जो समाज था ना वो दो वर्गों में बटा हुआ था उस टाइम। एक तो थे भाई शिष्टजन और एक थे भाई गरीब वर्ग, जिसको हम बोलते थे तृतीय वर्ग। और जो शिष्टजन में कौन आता था, प्रथम और द्वितीय वर्ग आते थे। अगर हम बात करें तृतीय वर्ग की, तो तृतीय वर्ग में अगर आपको याद होगा, फिर से मैं ले जाऊंगा पीछे, क्लास नाइन्थ फ्रांसीसी क्रांति, अगर ये नहीं पढ़ा इस पे भी लेक्चर बना हुआ है, डाल देना फ्रांसीसी क्रांति अमित सर, देख लेना, 40-50 मिनट का लेक्चर है, उससे और अच्छे से समझ में आ जाएगा। गरीब वर्ग की हम बात करें तो ये तृतीय वर्ग में आते थे, याद करो तृतीय वर्ग, three third state, third state. और तृतीय वर्ग की हम बात करें उसमें कौन कौन थे, तृतीय वर्ग में व्यापारी भी थे, छोटे मोटे व्यापारी, इसमें कुछ पढ़े लिखे लोग भी आते थे जो डॉक्टर थे या फिर जो वकील वकील थे, और इसमें जो है किसान मजदूर वगैरह, भूमिहीन मजदूर, ये सब इसी में आया करते थे और पूरा टैक्स का भार इन्हीं पे था। तो अगर हम बात करें यूरोप के समाज की पूरे, तो ये इसमें एक तो सिटीजन थे भाई जो राजा के सगे संबंधी है, मिनिस्टर जो है, पैसा अपार संपत्ति है इनके पास।
और ये सिर्फ कितने थे? सिर्फ पांच परसेंट थे भाई, पांच परसेंट की हम बात करें, मतलब ये कोई डेटा ऑफिशियल मेरे पास नहीं है, लेकिन जस्ट बता रहा हूं बहुत कम थे। और ये कितने थे भाई? ये पिचानवे परसेंट थे, पिचानवे से अठानवे परसेंट। अब यहां पे एक बदलाव होता है। अब यहां एक चीज और थी यहां पर, अब यहां पर एक और विचारधारा थी यूरोप की हम बात करें, एक थे भाई लिबरल, जिन्हें हम बोलते थे उदारवाद, और एक को हम बोलते थे रूढ़वादी। मैंने बताया ना वादी, वाद मतलब एक विचारधारा। तो यहां पर हम बात करें जो पुराने वर्ग के लोग थे, यानी कि जो राजशाही लोग थे, हम किसकी बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं राजशाही लोगों की, यानी कि हम बात कर रहे हैं शिष्टजनों की। और यहां पर एक नए वर्ग के जो लोग हैं, स्वतंत्रता आजादी जिन्हें चाहिए थी, ये थे कौन से? गरीब वर्ग के, गरीब वर्ग या फिर आप बोल सकते हो मध्यम वर्ग। अभी सुनना, थोड़ा सा कनेक्ट करना, समझ में आ जाएगा। एक मिनट दो, बस एक मिनट दे दो। मैंने बोला कि देखो यूरोप का जो समाज था उस टाइम पर शिष्टजन थे, शिष्टजन मतलब बहुत अमीर लोग, कुलीन वर्ग के लोग और गरीब लोग थे। इन शिष्टजन की हम बात करें तो ज्यादातर जो शिष्टजन थे वो कैसे थे? वो जो थे वो उनके संबंध जो थे राजशाही सरकार से बहुत अच्छे से, और वो कैसे थे भाई? वो जो थे पुराने वर्ग के लोग थे, मतलब वो रूढ़वादी लोग थे लोग। ये रूढ़वादी का मतलब क्या होता है? रूढ़वादी का मतलब होता है पुराने ख्यालों वाले लोग। जैसे आपके घर में जो आपके दादा वगैरह होंगे वो थोड़े पुराने सोच वाले लोग होंगे कि भाई ऐसा नहीं होना चाहिए, है ना, पुरानी जो चीजें चली आ रही हैं उनको चलने दो, क्योंकि कुछ तो सोच के चली आ रही होंगी ना, नई चीजों को उन्हें उनको एक्सेप्ट करने में दिक्कत होती है, तो ऐसे लोगों को रूढ़वादी बोल देते हैं। जो पुराने ख्यालों को ज्यादा मानते हैं, पुरानी जो संस्कृति है उसको ज्यादा मानते हैं, चाहे भले ही वो गलत क्यों ना हो, उसको वो उसको ही एक्सेप्ट करते हैं। उनको मानना ये होता है कि पुरानी जो चीजें चली आ रही हैं उनकी हमें रेस्पेक्ट करनी चाहिए हमेशा। ऐसे लोगों को हम रूढ़वादी बोल देते हैं। जैसे आपने देखा होगा ना, एक वो मूवी आई थी मोहब्बतें मूवी, है ना, मोहब्बतें मूवी आई थी, तो मोहब्बतें मूवी में जो जो अमिताभ बच्चन थे वो कैसे थे? वो रूढ़वादी थे, और जो शाहरुख खान था वो कौन था? वो उदारवादी था, है ना। तो थोड़ा सा कनेक्ट कर लिया करो। अच्छा, अब यहां पर जो राजशाही लोग थे, राजशाही खानदान के लोग थे, जो ये शिष्टजन हुआ करते थे, और बाकी जो नए वर्ग के लोग थे उनको हम जो है वो गरीब या फिर आप बोल सकते हो मध्यम वर्ग में आते हैं। अब सुनो, यहां पे थोड़ा सा बदलाव आएगा, आप थोड़ा सा कनेक्ट करना थोड़ा सा। होता क्या है भाई, अठारहवीं शताब्दी में, या फिर आप बोल सकते हो हाँ अठारहवीं बोले उन्नीसवीं शताब्दी बोलो, उन्नीसवीं शताब्दी में यहां पर क्या हुआ भाई, औद्योगिक क्रांति आ गई। उन्नीसवीं शताब्दी में यूरोप में औद्योगिक क्रांति क्या है, तो इस पर भी एक चैप्टर है, पढ़ लेना अगर वन शॉट बना रखा है इस पर भी मैंने। वैसे औद्योगिक क्रांति का सिंपल सा मतलब बताऊं मैं तो बेसिकली यहां पर हुआ क्या, यहां पे बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां खुलने लगी। अब तक क्या था, चीजें अलग अलग हाथों से बनाई जाती थी, सिलाई कहीं और हो रही है, कपड़ा कहीं और बन रहा है, उसको उसको रंगा कहीं और जा रहा है, डाई कहीं और हो रही है, तो ये सब अलग अलग जगह हुआ करती थी। लेकिन अब क्या हुआ, बड़ी बड़ी फैक्ट्री लगने लगी थी, हर काम जो है एक ही जगह होता था और चीजों को जो है मशीनों से बनाने लगे। स्टीम इंजन आ गया था, स्पिनिंग जेनी मशीन आ गई थी, बड़े बड़े जो है अलग अलग यहाँ पर यूरोप में विकास देखने को मिल रहे थे, अलग अलग यहाँ पर इन्वेंशन देखने को मिल रहे थे। होता क्या भाई, औद्योगिक क्रांति हो जाती है, और जब औद्योगिक क्रांति हो जाती है तो यहाँ पर एक नया वर्ग निकल के आता है सामने, इसको बोला गया मध्यम वर्ग, मिडिल क्लास लोग। आज के टाइम पर हम बात करें हम लोग कैसे हैं भाई, तो हम लोग भी मध्यम वर्ग के ही हैं, है ना। अगर आप देखा जाए तो भैया हम पे इतना पैसा नहीं है जो हम मर्सिडीज ऑडी में घूमे, लेकिन इतने गरीब भी नहीं है कि भाई रोटी को तरसे, है ना, तीन टाइम का खाना मिलता रहता है, बाकी लाइफ ऐसी चल रही है। तो यहाँ पर एक नया वर्ग निकला, मध्यम वर्ग। और ये मध्यम वर्ग जो था ना, ये गरीब वर्ग से ही निकला था, मतलब ये तृतीय वर्ग जो था इससे ही निकला था।
समझ में आया? अब फिर होता क्या भाई यहाँ पर? यहाँ पर होता यह है कि यहाँ पर ये जो मध्यम वर्ग होता है ना, ये मांग करता है किसकी भाई? स्वतंत्रता की, है ना। और यहीं से शुरू होती है एक नई विचारधारा जिसको बोला गया उदारवाद, लिबरलिज्म। उदारवाद क्या होता है? उदारवाद मतलब वाद एक विचारधारा है, उदार मतलब बहुत ज्यादा लिबरल। आपने सुना होगा कहते हुए भाई उनके जो पेरेंट्स है ना, उनके जो पेरेंट्स है बहुत ज्यादा लिबरल है, बहुत खुली छूट दे रखी है अपने बच्चों को। लिबरल लोग वो होते हैं जो स्वतंत्रता को मानते हैं, जो मानते हैं कि भैया जो देश है वो जनता के द्वारा चलना चाहिए, स्वतंत्रता होनी चाहिए, समानता होनी चाहिए। इन सबको मानने वाले लोग कौन होते हैं भाई? उदारवादी लोग होते हैं। और ये जो उदारवाद है इसका जन्म कहां से हुआ था? ये मध्यम वर्ग के लोगों से। और मध्यम वर्ग के लोग से क्यों हुआ? क्योंकि ये जो लोग थे ना पढ़ लिख गए थे। और मैंने आपको बोला कि अगर आप पढ़ लिख जाते हो ना तो चीजें बदल जाती हैं आपके लिए, चीजें बहुत ज्यादा आसान हो जाती हैं आपके लिए। आपके मन में प्रश्न आने लगते हैं कि भाई ये राजा है कौन, हम पे रूल क्यों कर रहा है। तो ऐसे ऐसे तरह तरह के जो है प्रश्न आने लगे। तभी आपने देखा ना कि फ्रांस में क्या हुआ था, फ्रांस में रूसो, मॉन्टेस्क्यू वगैरह ये सब बड़े बड़े दार्शनिक थे, और उनमें से वो कार्ल मार्क्स हो गया, और भी कई सारे लोग थे, ये आ गए थे भाई, इनका उदय हुआ, ये मध्यम वर्ग से ही तो आए थे, पढ़ लिख गए थे ये लोग। अब जब ये पढ़ लिख गए तो इन्होंने अपने विचारों से गरीब लोगों को भी जो है इन्फ्लुएंस करना शुरू कर दिया। और गरीब तबका जो था ये अनपढ़ था भाई, इसको कुछ पता नहीं था, तो इनको जो है राष्ट्रवाद सिखाया किसने? तो इन मध्यम वर्ग के लोगों ने, है ना। और जैसे ही इन मध्यम वर्ग की औद्योगिक क्रांति होती है, मध्यम वर्ग के लोगों का जन्म होता है, वैसे ही आप देखोगे एक बहुत बड़ा बदलाव जो है फ्रांस में आना शुरू होता है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, ये जो एक जो है ना, एक जो गुत्थी जो थी कि भाई राष्ट्रवाद कैसे विकास हुआ धीरे धीरे, तो उसकी जो है आपने गुत्थी सुलझा ली होगी आई गेस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देखो उदारवाद की हम बात करें तो उदारवाद को भी हमने क्या किया, उदारवाद को भी हमने दो हिस्सों में बांट लिया। एक तो राजनीतिक उदार, उदारीकरण, उदारीकरण, और दूसरा है भाई आर्थिक रूप से उदारीकरण। उदारीकरण का सिंपल सा मतलब है भाई स्वतंत्रता, स्वतंत्रता, समानता, कोई आप पे रूल ना कर रहा हो, कोई आप पे जोर ना डाल रहा हो। तो राजनीतिक उदारीकरण की हम बात करें तो उसमें तीन चीजें थी भाई। पहला था व्यक्तियों की स्वतंत्रता, कि भाई जो लोग हैं वो स्वतंत्र होने चाहिए, उन पर किसी का जो है दबाव नहीं होना चाहिए। दूसरा था भाई कानून से पहले जो समानता, कानून के सामने जो है सबको समानता हो, कानून की नजर में ऐसा ना हो भाई कुलीन वर्ग के लोग अलग हैं, पादरी वर्ग के लोग अलग हैं, तृतीय वर्ग के लोग अलग हैं, कानून की नजर में जो है सब बराबर होने चाहिए। और क्या आया भाई यहां पर? सहमति से सरकार। सहमति से सरकार मतलब क्या होता है कि जो आम लोगों की सहमति है उससे ही सरकार बननी चाहिए। जो आपका नेता है वो कैसा होना चाहिए, चुन के जाना चाहिए, तभी तो हम बोलेंगे गणराज्य है वो। आप गणराज्य कब बोलोगे किसी को? क्या जब आपका नेता जो है वो चुनकर गया हो, ठीक है। तो ये सब क्या बोलता था भाई, राजनीतिक उदारीकरण था। राजनीति मतलब क्या होता है, जैसे भाई देखो किसी भी देश को चलाया जा रहा है ना तो उसमें राजनीति बहुत जरूरी होती है। किसी भी देश को बिना राजनीति के चला ही नहीं सकते। तभी तो आप पढ़ते हो ना राजनीतिक विज्ञान, क्या पढ़ते हो भाई, सरकार के बारे में पढ़ते हो, राज्य के बारे में पढ़ते हो, अलग अलग टेरिटरीज के बारे में पढ़ते हो, तो वो राजनीति का ही हिस्सा है बेसिकली। तो ये राजनीतिक उदारीकरण, उदारीकरण हो गया। और दूसरा था आर्थिक उदारीकरण। आर्थिक जब भी शब्द इस्तेमाल होना तो उसका मतलब सीधा सीधा किससे होता है, पैसा से, धंधे से, व्यापार से। याद करो हमेशा, याद रखो, आर्थिक मतलब व्यापार, धंधा, ये सब।
यहां पर आर्थिक उदारीकरण की क्या बात हो रही है कि उस टाइम पर जो लोग थे व्यापार किया करते थे, उन्हें भी कई सारे मसलों से गुजरना पड़ता था, कई सारी दिक्कतें होती थी, उनमें भी जो है आर्थिक उदारीकरण की जरूरत थी, है ना। तो जैसे बाजार में स्वतंत्रता और यहां पर राज प्रतिबंध बंद होना चाहिए, मतलब राज्यों ने जो भी राज्य सरकार जो है उन्होंने जो भी प्रतिबंध लगा रखे हैं वो हटा दिए जाए, है ना। तो इसका ही एक उदाहरण है, एक आपके एग्जाम में आ सकता है कि भैया आर्थिक उदारीकरण का जो है उदाहरण दीजिए, आर्थिक उदारीकरण बताइए और उसका एक उदाहरण देके समझाइए। तो आर्थिक उदारीकरण का एक उदाहरण लिख देना, इसका नाम है <clears throat> जॉवलिन, है ना। जॉवलिन, जॉवलिन क्या था भाई? एक संघ था, एक यूनियन था ये, इसको बनाया गया था 1834 में। और ये मतलब एक उदाहरण है, थोड़ा सा मतलब इसको अलग से मत देखना, ये उदाहरण है बेसिकली कि आर्थिक उदारीकरण का सबसे अच्छा उदाहरण कौन सा देखने को मिला, जहां पर आपको आर्थिक उदारीकरण देखने को मिलता है, तो ये आपको देखने को मिलता है प्रूशिया में। कहां पे देखने को मिलता है? प्रूशिया में। अच्छा, प्रूशिया एक क्या है भाई? प्रूशिया एक उस टाइम पर साम्राज्य हुआ करता था। आज का जो जर्मनी आप देखते हो ना, जर्मनी जो था उस टाइम पर जर्मनी नहीं था। जर्मनी जो था उस टाइम पर उनतालीस राज्यों में विभाजित था और उसमें से जो सबसे शक्तिशाली जो राज्य था उसका नाम था प्रूशिया। तो प्रूशिया की पहल पर जो है यहां पर जॉवलिन का जो निर्माण किया जाता है, ये एक <clears throat> सीमा शुल्क संघ था। दिक्कत क्या थी भाई? दिक्कत यह थी, पहले जो पूरा जर्मनी जो था उनतालीस राज्यों में बटा हुआ था, यहां पर इनकी अलग अलग मुद्राएं हुआ करती थी, अलग अलग करेंसी हुआ करती थी। मान के चलो आप, है ना, मान के चलो ये सारे क्या हैं, बहुत सारे राज्य हैं, इनकी जो है अलग अलग मुद्राएं हैं, है ना, तीस से ज्यादा मुद्राएं थी इनकी। तो एक कोई एक राज्य से दूसरे राज्य में जा रहा है तो उसको वो वाली मुद्रा चाहिए, दूसरे से तीसरे में जा रहा है, किसी को एक से दूसरे में व्यापार करना है, दूसरे से तीसरे में व्यापार करना है, तीसरे से चौथे में व्यापार करना है, तो उसको अलग अलग मुद्राएं चाहिए। बहुत दिक्कत वाली बात है, आर्थिक उदारीकरण नहीं है। दिक्कत क्या थी भाई? चुंगी टैक्स देना पड़ता था। हर एक, जैसे एक राज्य से दूसरे राज्य में जा रहे हो तो वहां पर एक टैक्स लगता था कि आपका, आपके सामान का भार कितना है, क्या सामान है, उस पर टैक्स अलग अलग देना पड़ता था। तो आप एक राज्य से दूसरे राज्य में गए, दूसरे राज्य से तीसरे राज्य में गए, तो आप भाई टैक्स ही इतना दोगे तो हो लिया काम आपका, फिर क्या सब कमाओगे, क्या प्रॉफिट क्या होगा, मुनाफा तो होगा ही नहीं आपको। ये समस्या थी। तीसरी समस्या क्या थी? भार और मापन की जो पद्धति जो थी वो अलग अलग थी। यहां पर दो किलो का कुछ और मतलब है, यहां पर एक दो किलो का कुछ और मतलब है, और यहां पर दो किलो का कुछ और मतलब है। तो भार और मापन पद्धति जो थी ये भी अलग अलग थी, ठीक है। तो ये सारी समस्याओं का जो है यहां पर सामना इन्हें करना पड़ रहा था। अब यहां पर क्या हुआ, यहां पर इन समस्याओं को दूर करने के लिए सीमा शुल्क संघ का, जिसे जॉवलिन बोला गया, उसका जो है निर्माण किया जाता है अठारह में। इसमें क्या किया गया भाई, करेंसी को घटाकर जो तीस मुद्राएं थी उसको घटाकर कितना कर दिया, दो। पूरे जर्मनी में जो उनतालीस भागों में विभाजित था, दो मुद्राएं होंगी। बहुत सारे जो राज्य थे उसने इस संघ को जो है ज्वाइन कर लिया। और यहां पर जो भी व्यापार से संबंधित बाधाएं थी, ये सारी जो समस्याएं थी, ये चुंगी पर टैक्स देना पड़ रहा है भाई, है ना, और ये सब जो भार और मापन की पद्धति अलग अलग है, इन सबको जो हटा दिया गया। हर जगह जो है एक ही भार मापन पद्धति होगी और कोई भी जगह जो है चुंगी पे टैक्स नहीं देना पड़ेगा, पूरा जो मतलब सीमा शुल्क जो होता है वो नहीं देना पड़ेगा।
ये सारे जो यहाँ पर बदलाव किए गए। तो ये एक परफेक्ट एग्जाम्पल है, एक परफेक्ट उदाहरण है किसका भाई, आर्थिक उदारीकरण का। तो ये एग्जाम में आ सकता है, आपकी किताब में भी दे रखा है। आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं 1815 के बाद नया रूढ़िवादी। अब सुनो यहाँ पर, अब थोड़ा सा फिर से जाओ पीछे, हम किस पे थे याद करो, इस टॉपिक से पहले हम नेपोलियन पे थे और नेपोलियन के हमने संहिता के बारे में पढ़ लिया था, याद करो, थोड़ा सा कनेक्ट करो। नेपोलियन की जो संहिता थी उसके बारे में हमने जो है पढ़ लिया था 1804 में। और जब 1804 की हम बात करें नेपोलियन संहिता की, तो इसके मैंने बता दिया आपको। अब क्या हुआ भाई, 1800 कहानी हमारी 1804 तक पहुँची है। अब 1804 से चलते हैं हम 1815 तक। अब नेपोलियन ने कहां कहां रूल किया, कहां कहां उसने रूल किया, तो 1804 से 1815 तक जो है उसने रूल किया। और 1815 के बाद क्या होता है, एक बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलता है, यहां पर हो जाता है वाटरलू का युद्ध। अब ये क्यों हुआ था, अब देखो यहां पर इसका कारण बहुत सारे हैं। नेपोलियन जो था ना, वो एक जो विस्तारवाद की जो भावना है ना उसके साथ चलता था। वो कहता था अगर तुम्हारे सामने पहाड़ भी आ जाए ना तो पहाड़ को तोड़ के पार कर दो, उसे रुकना नहीं है। तो उसने तो आधे यूरोप, आधे से ज्यादा यूरोप पे कब्जा कर लिया था। और जब आधे से ज्यादा यूरोप पे कब्जा कर लिया तो यूरोप के जो बाकी साम्राज्य जो थे ना वो डर जाते हैं, जैसे कि ब्रिटेन हो गया, ऑस्ट्रिया हो गया, रशिया हो गया, तो ये सब जो होते हैं ना ये डर जाते हैं। और जब ये डर जाते हैं ना तो ये सब साथ में मिल जाते हैं, और जब साथ में मिल जाते हैं तो ये मिलकर नेपोलियन को हरा देते हैं, है ना। तो यहां पर आप 1815 में, 1815 में जो है यहां पर युद्ध होता है। और जब 1815 में युद्ध होता है ना, जो किसके बीच में होता है, तो ये नेपोलियन, नेपोलियन और यहां पर नेपोलियन और प्रैब देशों के बीच में होता है। बेटा प्रैब एक शॉर्ट फॉर्म है, अगर आप भूल जाओ देशों के नाम किन किन देशों के बीच में हुआ था, अगर प्रश्न आ जाता है कि वाटरलू का जो युद्ध हुआ था वो किसके बीच में हुआ था, तो वो नेपोलियन और प्रैब देशों के बीच में हुआ था। प्रैब मतलब क्या हुआ, प्रैब का मतलब है पी फॉर प्रूशिया, लिख लो, P for Prussia, R for Russia, A for Austria और बी फॉर ब्रिटेन। इन चार देशों ने एक अलायंस बनाया भाई, और यहां पर नेपोलियन पे जो अटैक कर दिया। और इसमें होता क्या है, नेपोलियन हार जाता है, ठीक है। अब जब नेपोलियन हार जाता है, 1815 में नेपोलियन की पराजय होती है, और यहां पर होता क्या है, फिर से जो है यहां पर रूढ़वादी लोग आ जाते हैं। अब तक क्या था भाई, अब तक जो है यहां पर सुनो, नेपोलियन हार गया। अब जब नेपोलियन हार जाता है तो फ्रांस, मतलब नेपोलियन हार गया तो फ्रांस हार गया, और जब फ्रांस हार गया तो यहां पर फिर से जो है रूढ़वादी जो लोग होते हैं ये आ जाते हैं। पहली चीज क्या हुई भाई, पहली चीज ये हुई कि यहां पर फिर से जो है बुर्बो वंश जो होता है, बुर्बो वंश जो होता है ये आ जाता है फिर से।
याद करो अठारह सत्रह सौ नवासी में बुर्बो वंश को जो हटाया हटाया गया था, लुई सोलहवां किससे था? बुर्बो वंश से था। पुरानी परंपरा का जो है पालन करा जाता है और राजशाही में विश्वास रखा जाता है। मतलब पुरानी जैसी चीजें थी फ्रांस में, पहली जैसी चीजें थी वैसी फिर से जो है स्थापित कर दी जाती है। मतलब फ्रांस ने जहां से शुरू किया था सत्रह सौ नवासी में, वहीं पे आगे जो है फिर से लुढ़क जाते हैं, क्योंकि नेपोलियन हार जाता है। नेपोलियन जैसे ही हारता है तो ये प्रैव देश जो होते हैं ना, ये एक मीटिंग करते हैं जिसको बोला गया बेना संधि। अब इसके बारे में बात करेंगे हम आगे, और इस मीटिंग में बहुत सारे निर्णय लिए जाते हैं। चलिए बात कर लेते हैं। अब सुनो, अब देखो नेपोलियन हार गया। नेपोलियन जब हार जाता है तो यहां पर होता क्या है, अठारह सौ पंद्रह में, अठारह सौ पंद्रह में यहां पर वेना संधि होती है। वेना क्या है भाई? वेना राजधानी है कहां की? ऑस्ट्रिया की। और इस मीटिंग में इसको, इसकी चेयरमैनशिप कौन करता है, इसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो इसकी अध्यक्षता करते हैं ड्यूक मेटरनिच। और जब इसकी अध्यक्षता करते हैं अठारह सौ पंद्रह में, तो यहां पर क्या होता है, यहां पर, यहां पर बेसिकली अब फ्रांस आगे कैसे काम करेगा उस पर जो है निर्णय लिए जाते हैं। समझ में आया? यानी कि अठारह सौ पंद्रह में जब नेपोलियन हार गया, और नेपोलियन जब हार गया तो संधि होती है, और ये संधि कहां पर होती है? वेना। वेना राजधानी है ऑस्ट्रिया की। और इसमें जो है अलग-अलग निर्णय लिए जाते हैं। नेपोलियन ने जितने भी क्षेत्र पर कब्जा किया था उनको आपस में ये लोग बांट लेते हैं। फ्रांस की सीमाओं के आसपास देश बना दिए जाते हैं, अलग-अलग देश बना देते हैं, ताकि फ्रांस भविष्य में आगे ऐसा कुछ फिर से ना कर पाए। बुर्बो वंश की स्थापना हो जाती है फिर से, जो पहले थी, और फिर से जो है फ्रांस वैसा का वैसा ही हो जाता है जहां से उसने शुरुआत की थी सत्रह सौ नवासी में। ठीक है, चलिए तो यहां पर देखो प्रैव देशों द्वारा जो है हस्ताक्षरित किया गया था। प्रैव मतलब वही प्रूशिया, रशिया, ऑस्ट्रिया और ब्रिटेन। लिख लेना प्रैव, शॉर्ट ट्रिक है। बुर्बो वंश की स्थापना हो जाती है, रूढ़वादी लोगों की जीत हो जाती है। मतलब बुर्बो वंश मतलब रूढ़वादी, जो नहीं चाहता था कि भाई किसी भी तरह का जो यहां पर उदारीकरण हो। फिर क्या होता है, जर्मन परिसंघ में जो है कोई बदलाव नहीं किया जाता। हाँ, एक चीज नहीं होती। अब जैसे जर्मन परिसंघ जो था, मैंने बताया था जर्मन परिसंघ क्या था, जो जर्मनी के तीस राज्यों से मिलकर बनाया गया था, उसको हम क्या बोलते हैं? जर्मनी में पहले जर्मनी जर्मनी नहीं था, जर्मनी परिसंघ बोला जाता, जर्मन परिसंघ बोला जाता था उसको। ये तीस उनतालीस राज्य, सॉरी तीस नहीं उनतालीस, उनतालीस राज्यों से मिलकर बना था, तीस नहीं उनतालीस राज्यों से मिलकर बना था ये परिसंघ। आज के टाइम पर इसको हम जर्मनी बोलते हैं। इसमें जो है कोई भी बदलाव नहीं किया गया। और हाँ, याद रखना, ये जो जर्मन परिसंघ जो है ना, इसका निर्माण भी किसने करवाया था? इसका निर्माण भी नेपोलियन ने ही करवाया था, तो ये याद रखना। ठीक है। अच्छा, अब यहां पर क्या होता है भाई, यहां पर होता क्या है, फ्रांस की सीमा पर जो है कई सारे राज्य बना दिए जाते हैं। ये, ये याद रखना, सारे पॉइंट्स तो याद रखना। अब यहां पे क्या हुआ देखो, अब यहां पर अभी उदारवादी लोग जो है बहुत सारे बहुत ज्यादा उछल रहे थे। उदारवादी जो लोग थे ये उछल रहे थे बहुत ज्यादा। अब जैसे ही क्या होता है, अठारह सौ पंद्रह में नेपोलियन हार जाता है, और नेपोलियन के हारने के बाद क्या हुआ उसके साथ, तो कुछ लोग कहते हैं उसको जेल में बंद कर दिया गया, वहां पर उसको कैंसर था, यहाँ पर कुछ, कुछ लोग कहते हैं उसको पथरी थी, इसकी वजह से जो मर जाता है, स्टोन था उसके ब्लैडर में, तो उसकी वजह से जो उसकी मौत हो जाती है। तो अलग-अलग जो है वहां पर, अ, चीजें हैं, इसकी भी अलग-अलग कहानियां हैं, बट उन सब में जो है पढ़ते नहीं है। अब ये देखते हैं कि अठारह सौ पंद्रह के बाद क्या-क्या चीजें हुई। तो अठारह सौ पंद्रह के बाद यहाँ पर ये होता है, और यहाँ पर होता है क्या, जो उदारवादी जो लोग होते हैं ना, ये जमीन दोष हो जाते हैं, क्योंकि उदारवाद की हार हो चुकी है। अब फिर से जो है बर्बो राज, राजवंश आज गया है भाई, फिर से, फिर से जो है, अ, फ्रांस में बुरो राजवंश की जो है स्थापना कर ली जाती है। और यहाँ पे आप देखोगे उदारवादी उदारवादी लोगों की जो है यहाँ पर हार हो जाती है, हार जाते हैं लोग, उदारवादी लोग। हार, हारने का मतलब क्या है कि अब जो है इन्हें, अब जैसे भी, जैसे ही उदारवादी लोग कुछ किसी भी तरह का विद्रोह करेंगे तो उसको जो है कुचल दिया जाएगा, मार दिया जाएगा ऐसे लोगों को। तो यहाँ पर होता क्या है, उदारवादी जो लोग होते हैं वो अंडरग्राउंड हो जाते हैं। अंडरग्राउंड मतलब ज़मीन दोष हो जाते हैं, छुप जाते हैं, अपनी मतलब अपनी गतिविधियों को जो है कम कर देते हैं। आप बोलते हैं कि भाई थोड़ा वेट करो, इतने साल हमने मेहनत कर ली, थोड़ा सा वेट कर लो, सही टाइम पे जो है हम फिर से जो है खड़े होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो, ये देखो, ये है फ्रांस, है ना, ये फ्रांस है, और ये देखो पूरा जर्मनी जो देख रहे हो ना आप, ये देखो पहले ये उनतालीस भागों में जो है विभाजित था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं क्रांतिकारी, रिवॉल्यूशनरीज। अब किन क्रांतिकारियों की बात हो रही है, इनके बारे में बात करना बहुत जरूरी है। और इसमें से एक सबसे बड़े क्रांतिकारी जो थे वो थे भाई हमारे, या अब आप खुद ही बताओगे वो कौन थे। अरे ड्यूक मैटरनिक नहीं थे, ड्यूक मैटरनिक तो चांसलर था भाई, वो वो नहीं था। ग्यूसेपी मजीनी की बात कर रहा हूं भाई मैं, याद आ गया कुछ? तो इनकी भी हम बात करेंगे। तो देखो अभी मैंने क्या बताया, कहानी को थोड़े जोड़ जोड़ते हुए पढ़ो। 1815 में क्या हुआ, 1815 में ये जमीन दोष हो जाते हैं, उदारवादी जो लोग होते हैं जो चाहते हैं हमें आजादी मिल जाए, क्योंकि फिर से राजा आ चुके हैं, है ना, ये सारे जमीन दोष हो जाते हैं, है ना, उदारवादी लोग। अब यहां पर क्या होता है, जैसे ही यहां पर ये होता है बेसिकली, तो यहां पर अलग अलग सीक्रेट सोसाइटीज बनने लगती हैं, यहां पर गुप्त समाज की जो स्थापना होने लगती है। इनका काम क्या था, इनका काम यह था चुपके से गुप्त रूप से जो है यहां पर हम अपनी विचारधाराओं को फैलाएं। अभी तक क्या था, खुले में कर रहे थे, अब क्या हुआ भाई, अब फिर से राजतंत्र आ गया, फिर से रूढ़वादी लोग आ गए। अब ये क्या करेंगे, ये जमीन दोष होकर ये अपनी सीक्रेट सोसाइटीज बनाएंगे, एक अपनी गुप्त संगठन बनाएंगे, गुप्त समाज की स्थापना करेंगे, और उसके बाद क्या करेंगे, अपनी विचारधाराओं को फैलाना शुरू करेंगे। और उसमें से एक इंसान थे, इनका नाम था गुसिपी मजीनी। ये कहां के थे भाई, तो ये इटली के थे, इटली में इनका जन्म हुआ था। और इनकी हम बात करें तो ये <clears throat> इटालियन क्रांतिकारी थे। 1807 में इनका जन्म जन्म हुआ था और एक कार्बोनारी नाम का संगठन जो था उसके जो है ये सदस्य भी रहे थे। अब क्या हुआ भाई, अब होता क्या है कि भाई देखो, राजशाही का विरोध करें और लोकतांत्रिक सिद्धांत का जो समर्थन करें। अब ये जो सीक्रेट सोसाइटीज बनी थी, ये जो गुप्त संगठन बने थे, इनका मेन काम क्या था, इनका काम यही था कि जो राजशाही है उसका जो है एंड किया जाए और यहां पर जो है लोकतांत्रिक सिद्धांतों का जो है समर्थन किया जाए, यही काम था इनका। लेकिन चुप चुप के करते थे, तभी तो नाम रखती है इसका गुप्त संगठन, गुप्त समाज, कि भाई करना है किसी की नजरों में नहीं आना, अगर नजरों में आ गए तो यहां तो देश से बाहर निकाल दिया जाएगा या फिर फांसी पे लटका दिया जाएगा। तो इसी तर्ज पे जो है जो गुस्बी मजीनी थे, इन्होंने दो अलग अलग गुप्त संगठन खोले। एक का नाम था भाई मार्शले, मार्शले मार्शले तो जगह का नाम है, यंग इटली, और दूसरे का नाम था यंग यूरोप। और यंग इटली की बात करें, इसको बनाया था इन्होंने मार्शले में, और हम बात करें यंग यूरोप की, इसको बनाया था इन्होंने बर्न। इन दोनों का निर्माण किया, इन दोनों का ही काम क्या था भाई? इन दोनों का ही काम था कि राष्ट्रवादी विचारधाराओं को लोगों तक पहुंचाना। नॉर्मल जो इंसान है, जो मतलब गरीब लोग हैं, जिनको पता नहीं है राष्ट्रवाद होता क्या है, उन तक अपनी विचारधाराओं को पहुंचाना। ठीक है, अब मजीनी की तर्ज पर जो है यहां पर बहुत सारे जो लोग थे, क्योंकि मजीनी जो थे उस टाइम पर लाइक हमारे भारत में जैसे गांधी जी थे वैसे ही मजीनी थे, और इनकी ही तर्ज पर आप देखोगे जर्मनी, फ्रांस, स्विट्जरलैंड, पोलैंड में ऐसी कई सारी जो गुप्त संगठन जो होते हैं, सीक्रेट सोसाइटी जो होती है, इनका निर्माण करा जाता है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं भाई क्रांति का युग। अब आप देखोगे यहां पर अलग-अलग जगह आपको जो है क्रांति देखने को मिलेंगी, अलग-अलग जगह पे जो आपको क्रांति देखने को मिलेंगी। लाइक आपको अभी जर्मनी में क्रांति देखने को मिलेगी, आपको हर जगह जो है यहाँ पर क्रांति देखने को मिलेगी। जर्मनी, फ्रांस, फ्रांस में तो हो गई, अभी फ्रांस में और अभी उथल पुथल होगी, फ्रांस में फिर से अभी एक और उथल पुथल होगी, देखना अभी मजा आएगा। जर्मनी में, इटली में, पोलैंड में और यूनान, ग्रीस की हम बात करें वहां पर, ब्रिटेन की हम बात करें वहां पर, तो ये सारी जो यहां पर गतिविधियां हैं वो आपको देखने को मिलेंगी, है ना। तो यहां पर बात हो रही है किसकी, अब यहां पर क्या हो गया, उदारवादी वर्सेस रूढ़वादी, इन दोनों के बीच में क्या है, जंग छिड़ी है भाई। अभी तक क्या है, अभी तक रूढ़वादी लोग हावी हैं, मतलब ये रूढ़वादी का मतलब कौन है, राजशाही लोग जो नहीं चाहते कोई भी बदलाव आए, और एक तरफ है उदारवादी, मतलब ये जो मध्यम वर्ग के जो लोग हैं, जो चाहते हैं स्वतंत्रता हो, जो चाहते हैं गणतंत्र बनाया जाए राज्य को, जो चाहते हैं कि सहमति से सरकार चले, इनके बीच में जो है तनातनी होगी। अब आप देखोगे फ्रांस में क्रांति होगी, पोलैंड में क्रांति होगी, जर्मनी में, इटली में, ऑटोमन साम्राज्य, इन सब में जो है क्रांति देखने को मिलेगी। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं जुलाई क्रांति। अब यहां पर जुलाई क्रांति की बात क्या हो रही, किसकी बात हो रही है यहां पर? यहां पर फ्रांस की बात हो रही है, फ्रांस है ना। फ्रांस अभी नहीं जाएगा हमारी स्टोरी में, फ्रांस तो शुरू से लेकर एंड तक रहेगा। ठीक है, फ्रांस की हम बात करें, हम कहां तक पहुंचे थे, स्टोरी याद करो, हम 1815 तक पहुंचे हैं। 1815 में क्या हुआ था भाई, नेपोलियन हार गया था, और नेपोलियन जब हार गया था तो क्या हुआ, वेना संधि हुई, और बिल्कुल जो है फ्रांस को समेट दिया जाता है, और फ्रांस में फिर से जो है बुर्बो राजवंश आ जाता है। यहां तक कहानी पहुंचे थे, है ना। अब हम बात कर लेते हैं 15 साल बाद की, हम आ जाते हैं 1830 तक। 15 साल तक ऐसे ही चलता रहा, और यहां पे सही मौका तके बैठे थे यहां पर जो उदारवादी लोग हैं कि भाई मौका मिलेगा और यहां पर हम फिर से जो है एक विद्रोह कर देंगे, जैसे सत्रह सौ नवासी में किया था। होता क्या भाई, पहली जो उथल पुथल होती है 1830 में होती है फ्रांस में, 15 साल तक निकल जाते हैं। और यहां पर होता क्या है भाई, उदारवादी क्रांतिकारियों ने जो है बुर्बो के राजाओं को उखाड़ फेंका। जो बुर्बो राजवंश की स्थापना की गई थी, शायद नेपोलियन तृतीय था, पता नहीं कौन था, देख लेना। हाँ, बुर्बो वंश की जो फिर से स्थापना की गई थी, उनके राजाओं को फिर से जो है उखाड़ फेंक दिया जाता है, है ना। और यहां पर फिर से क्या होता है, फिर से यहां पर संवैधानिक राजतंत्र की जो है स्थापना की जाती है। संवैधानिक राजतंत्र का मतलब क्या है कि भैया देश में राजा भी होंगे और संविधान भी होगा, और उस देश पे जो उस देश का जो राजा है उस पर लगाम कौन लगाएगा, संविधान, है ना। तो उसको हम क्या बोल देते हैं, उसको हम संवैधानिक राजतंत्र बोल देते हैं कि राजा जो है अपने हिसाब से नहीं चलेगा, राजा जो है संविधान के हिसाब से चलेगा, पूरा देश संविधान के हिसाब से चलेगा। फिर से क्या होता है भाई, यहां पर संवैधानिक राजतंत्र की स्थापना होती है और जो लुई फिलिप होता है इसको जो है राजा बना दिया जाता है, और 1830 में यह राजा बन जाता है। आप क्या कहोगे, हो गया? नहीं, अभी भी खत्म नहीं हुआ। अभी देखना फिर से एक उथल पुथल फिर से होगी फ्रांस में 1848 में।
अभी कहानी खत्म नहीं हुई है फ्रांस की। फ्रांस में भाई, फ्रांस की तो एक स्टोरी जो है ना, एक कोई मूवी से कम नहीं है ये। अगर आप मूवी की तरह इसको इस, इसकी स्टोरी देखो, है ना। अच्छा, अब जब ये क्रांति हुई तो होता है ना, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है। तो आप जैसा आप जैसे जिस माहौल में पले बड़े हो, आपके जैसे दोस्त हैं, जैसे उनकी संगति है वैसी आपकी संगति हो जाएगी। खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है। अब जुलाई में जो क्रांति हुई फ्रांस में, उसके क्या क्या परिणाम देखने को मिले उसकी हम बात कर लें। क्या परिणाम देखने को मिलते हैं? देखो, पहला जो नीदरलैंड होता है वो बेल्जियम से अलग हो जाता है। नीदरलैंड की जो यूनाइटेड, हाँ, बेल्जियम जो होता है वो नीदरलैंड से अलग हो जाता है। पहले नीदरलैंड का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन बेल्जियम जो है अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर देता है। आज के टाइम पर बेल्जियम एक अलग देश है। तो यहां पर जो नीदरलैंड का जो यूनाइटेड किंगडम होता है वो जो है बेल्जियम से अलग हो जाता है, है ना। बेल्जियम जो उससे अलग हो जाता है, तो नीदरलैंड की यूनाइटेड किंगडम से बेल्जियम अलग हो गया, बेल्जियम को स्वतंत्रता मिल गई। दूसरे क्या हुआ भाई, ग्रीस की क्रांति। ग्रीस की क्रांति एक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इनकी जो क्रांति है वो करीबन लगभग जो है 1821 से शुरू हो जाती है और 1832 में इनको जो है आजादी मिल जाती है। और ग्रीस की अगर मैं बात करूं तो ग्रीस जो था ऑटोमन साम्राज्य के अंडर में था। ऑटोमन साम्राज्य जो आज टर्की का पार्ट है, टर्की का हिस्सा है। और जो ऑटोमन साम्राज्य है उसने जो है ग्रीस पर रूल करके रखा था। और ग्रीस की हम बात करें तो ग्रीस संस्कृति के मामले में, संस्कृति जो थी ग्रीस की, उससे पूरा को पूरा जो है यूरोप आप बोल सकते हो प्रभावित था ग्रीस की संस्कृति से। तो यहां पर बहुत सारे जो लोग हैं इन्होंने काइंड ऑफ बहुत सारे रिवॉल्ट किए। और यहां पे आप देखोगे फाइनली 1832 में जाके जो है ग्रीस को आजादी मिल जाती है। और यहां पे एक ट्रीटी होती है जिसको बोला जाता है कुस्तुनतुनिया की संधि। इससे जो है ग्रीस को आजादी मिलती है और इसको हम कॉन्स्टेंटिनोपोल भी बोलते हैं, ठीक है ना। चलिए, तो आई होप आपको इतना जो है क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो आई होप आपको इतना जो है क्लियर हो गया होगा। तो देखो, अगर मैं बात करूं यहां से, अगर ग्रीस की हम बात करें तो ग्रीस की संस्कृति जो थी, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, तो इनकी संस्कृति से जो पूरा यूरोप था वो बहुत प्रभावित था। और कई सारे जो यूरोपियन देश हैं उनका सपोर्ट था भाई ग्रीस को, इसको यूनान भी बोल देते हैं। और जैसे ही कई सारे कवि हुए जिसमें से एक बहुत ही ज़्यादा फेमस, बहुत ही ज़्यादा इनका जो प्रसिद्ध कवि थे लॉर्ड बायरन करके नाम था इनका, इन्होंने इनका जो है बहुत बड़ा रोल है। लॉर्ड बायरन की हम बात करें, इनका बहुत बड़ा रोल है, कवि थे और इन्होंने कई सारी कविताएं वगैरह लिखी और कई सारी बातें बोली जिससे जो है पूरे यूरोप और पूरी ग्रीस की हम बात करें ये बहुत प्रभावित हुआ। और अगर हम बात करें ग्रीस की तो यहाँ पर ऑटोमन साम्राज्य का राज था और ग्रीस की जो आबादी थी वो क्रिश्चियन क्रिश्चियंस की थी। ग्रीस की हम आबादी की बात करें, ईसाई धर्म के लोग बहुत ज़्यादा रहा करते थे यहाँ पर। और यहाँ पर जो ऑटोमन साम्राज्य है वो मुस्लिम साम्राज्य था, तो यहाँ पर थोड़ा सा धार्मिक टकराव भी देखने को मिलता है यहाँ पर। तो आई होप आपको इतना जो है क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पर हमने क्या हुआ, यहाँ पर फ्रांस की देखा देखी में हमने जो है बेल्जियम को आजाद करवा लिया, बेल्जियम ने अलग देश बना लिया अपना, और यहाँ पर ग्रीस जो है वो भी आजाद हो चुका है। कॉन्स्टेंटिनोपोल का जो की जो संधि जो है, या फिर आप बोल सकते हो कुस्तुनतुनिया की संधि, उससे जो है यहाँ पर ग्रीस को आजादी मिल जाती है 1832 तक, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। अच्छा, अब बात कर लेते हैं, राष्ट्रवाद की भावना केवल युद्ध और विस्तार से नहीं होती, बल्कि जो और भी कई सारी चीजें होती हैं। राष्ट्रवाद की विस्तार की हम बात करें, आप युद्ध करके विरोध करके ही जो है सिर्फ राष्ट्रवाद की भावना नहीं लाते। सबसे बड़ी बात यह है कि राष्ट्रवाद की भावना जो होती है वो अंदर से आती है। आपसे कोई, आपको कोई फोर्स थोड़ा करेगा, आपको कोई थप्पड़ थोड़ा मारेगा कि भैया हाँ राष्ट्रवाद होना चाहिए, तुम तुम्हें अपने देश से प्यार करना चाहिए। ये फीलिंग जो होती है ये तो अपने आप आनी चाहिए, ये तो अपने आप आनी चाहिए ना भाई, अपने आप ही आती है भाई। आपको कोई फोर्स करता है कि आप अपने देश से प्यार करो? आप तो खुद अपने देश से प्यार करते हो, है ना। तो देश को प्यार करने के लिए और कौन कौन सी चीजें चाहिए भाई, राष्ट्रवाद के लिए कौन कौन सी चीजें चाहिए, तो उसकी बात हो रही है। तो यहां पर बहुत सारे सांस्कृतिक आंदोलन, संस्कृत से संबंधित आपकी देश की जो संस्कृति है वो भी देश को एक करती है, वो भी कहीं ना कहीं राष्ट्रवाद में एक आप बोल सकते हो बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। तो जैसे कि संस्कृत की हम बात करें तो भाषा भी एक क्या है, संस्कृत का हिस्सा है भाई। कविताएं, कहानियां, लोक कथाएं, आपके देश के बारे में लोक कथाएं, तो ये सब क्या है भाई, ये सब जो है संस्कृत का ही हिस्सा है, है ना। तो इसको हम क्या बोलते हैं, रोमांचक परिकल्पना बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इसको, रोमांचक परिकल्पना, रोमांटिसिज्म बोलते हैं बेसिकली। ये वो वाले रोमांटिक की बात नहीं हो रही जो आप समझ रहे हो, समझ रहे हो। बेसिकली यहां पर रोमांटिसिज्म का मतलब क्या है कि यहां पर जो कवि हैं, यहां पर जो लोक कथा सुनाते हैं बेसिकली वो विज्ञान से थोड़ा अलग भागते हैं, विज्ञान के जो तर्क हैं उनको सपोर्ट नहीं करते, उनकी आलोचना करते हैं वो। ये थोड़ा सा इमोशंस पे जाते हैं, समझ रहे हो, थोड़ा सा इमोशनली कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं कि जैसा तुम बोलते हो ना किसी से, मैं तुम्हारे लिए चांद तारे तोड़ के लाऊंगा। अब आप ना उस सामने वाले को बता रहे हो कि आप उससे कितना प्यार करते हो कि आप किसी भी हद तक जा सकते हो, चांद तारे तक तोड़ के ला सकते हो। आप इसका मतलब ये नहीं कि सच में चांद तारे तोड़ लाओगे, ये पॉसिबल है ही नहीं। तो जो कहने का मतलब ये जो रोमांचक परिकल्पना वाले होते हैं ना, वो थोड़ा सा इमोशंस पे जाते हैं, वो विज्ञान के तर्क पर नहीं जाते, उसका विरोध करते हैं। तो ऐसे कुछ लोग हुए भाई, इन्होंने जो है राष्ट्रवाद की भावना में कई सारी जो आप बोल सकते हो कॉन्ट्रीब्यूशन होता है वो वो बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट किया। और एक उदाहरण और देता हूँ, जैसे आप देखते हो ना कि एक गाना है, ए मेरे वतन के लोगों जरा आंख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। ये पंद्रह अगस्त पर गाया जाता है खूब, और जब ये गाना बजता है तो भाई गूजबम्स आ जाते हैं, रोंगटे खड़े हो जाते हैं, है ना। तो ये सब क्या है भाई, तो ये सब रोमांटिसिज्म या फिर रोमांचक परिकल्पना ही तो है ये, है ना। तो रोमांचक परिकल्पना से भी जो है हम क्या कर सकते हैं, राष्ट्रवाद की भावना को उजागर कर सकते हैं। और इसका सबसे अच्छा उदाहरण क्या है भाई, तो सबसे अच्छा उदाहरण है पोलैंड का। तो पोलैंड की हम बात करें तो आपको पता होना चाहिए पोलैंड पे जो है रूस का कब्जा हो गया था, और जब पोलैंड पे रूस का कब्जा हुआ तो यहां पर पोलिश भाषा बोली जाती थी रूस पोलैंड में। और जब रूस आया, रूस ने क्या करा, रूस ने जो है इन पे कब्जा कर लिया और यहां पर इन पे दबाव डाला कि आप पॉलिश भाषा ना बोलकर रशियन भाषा बोलें, जो रशियन जो भाषा है उसको बोलें। अब भाई पॉलिश भाषा जो है इनके कल्चर का पार्ट है, इनके संस्कृत का पार्ट है, तो इनका बहुत विरोध किया गया। यहां तक कि इनके स्कूलों में भी ये लागू कर दिया गया कि सब जो है पॉलिश को हटाकर रशियन भाषा बोलेंगे। तो इन्होंने विरोध किया भाई, इन्होंने अपनी भाषा को जो है आधार बना लिया। तो आप देखोगे इनके जो चर्च वगैरह थे, चर्च में ये पॉलिश भाषा में ही जो है प्रार्थना वगैरह, प्रेयर वगैरह किया करते थे, है ना। इन्होंने रशियन भाषा को पूरी तरह से नकार किया। तो यहाँ पर पोलैंड जो है एक बहुत अच्छा आप एक उदाहरण ले सकते हो किसके केस में भाई, रोमांचक परिकल्पना, या फिर आप बोल सकते हो एक राष्ट्रवाद की भावना जो सिर्फ युद्ध से नहीं आती, है ना। तो देखो पढ़ोगे रूसी कब्जे के बाद जो है पोलिश भाषा को स्कूलों से बाहर निकाल दिया गया, हर जगह जो है रूसी भाषा थोप दी गई। पोलैंड में पादरी वर्ग के कई सदस्यों ने भाषा को राष्ट्रीय प्रतिरोध के हथियार के रूप में इस्तेमाल किया। तो भाई यहाँ के जो पादरी वर्ग थे, पादरी वर्ग जो था रूस का, सॉरी मैं बार बार रूस बोल रहा हूँ, रूस का नहीं पोलैंड का, पोलैंड का जो पादरी वर्ग था इसने भाषा को एक हथियार के रूप में यूज किया। चर्च की सभाओं और सभी धार्मिक निर्देशों के लिए जो है पॉलिश भाषा का ही इस्तेमाल किया जाता था। इसके चक्कर में बहुत सारे जो आप बोल सकते हो जो पादरी थे इनको जेल में डाल दिया गया, बहुत सारे को दोष देश निकाला दे दिया गया, बहुत सारे को बाहर दूर देर मतलब होता है ना दूर दराज देश में भेज देना, सर्बिया वगैरह में, है ना, तो यहाँ पर भेज दिया गया। तो रूस भाषा, तो रूसी भाषा में उपने, उपने, उपदेश देने से इनकार करने की सजा के तौर पर रूसियों ने बड़ी संख्या में जो है पुजारियों को जेल में डाल दिया। पॉलिश के प्रयोग को जो है रूसी प्रभुत्व के विरुद्ध संघर्ष के प्रतीक के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पर क्या हुआ भाई, यहाँ पर जेल में डाल दिया गया कईयों, कईयों को देश निकाला दे दिया, कईयों को सर्बिया भेज दिया, देश निकाला दे देते हैं ना। तो ऐसे में क्या हुआ, यहाँ पर ऐसे में देखा जा सकता है कि यहाँ पर इन्होंने एक भाषा को जो है यहाँ पर एक राष्ट्र के प्रतीक के रूप में उसके रा, राष्ट्र राष्ट्र का जो एक संघर्ष होता है उसके प्रतीक के रूप में जो है इन्होंने अपनी भाषा को इस्तेमाल किया। तो ये बहुत अच्छा उदाहरण है इसका, है ना। अब बात कर लेते हैं किसकी भाई, किसकी बात कर लेते हैं हम, तो भुखमरी, कठिनाइयां और लोगों का विरोध, इसकी हम जो है थोड़ी सी बात कर लेते हैं। थोड़ा सा ये छुप गया है पीपीटी के पीछे, कोई बात नहीं, चलो कोई बात नहीं, चलो ठीक है। हाँ अब देखो यहाँ पर थोड़ा सा देखो यहाँ पर, अब यहाँ पे बात हो रही है किसकी भाई, भूख, भूखमरी, कठिनाइयां और लोगों का विरोध। ये कहां पर हो रहा है भाई? भूखमरी मतलब जो लोग भूख से मर रहे हैं, कठिनाइयां हो रही हैं, बेरोजगारी बहुत ज्यादा है, ये बात हो रही है रूस की। आ, रूस की नहीं, मैं मैं बार बार मेरे मुंह से रूस ही निकल रहा है, आ, फ्रांस की बात हो रही है। अभी फ्रांस की गाड़ी जो है कहां तक पहुंची थी, तो भाई अठारह सौ, 1830 तक पहुंची थी, 1830 तक। 1830 में क्या हुआ भाई, लुई फिलिप जो होता है यहाँ का राजा बन जाता है और फाइनली यहां पर आपको लग रहा होगा सब कुछ ठीक हो गया, लेकिन सब कुछ ठीक नहीं हुआ था। 1830 से 48 तक जो लुई फिलिप होते हैं ये भी कुछ ज्यादा कर नहीं पाए, ये भी कुछ ज्यादा कदम उठा नहीं पाए, अच्छे अच्छे कदम नहीं उठा पाए। और यहाँ पे देखा गया कि फ्रांस में लोग जो है भूख से मर रहे हैं भाई, बहुत ज्यादा कठिनाइयां हो रही हैं यहाँ पर लोगों को, बेरोजगारी बहुत ज्यादा चरम सीमा पर है और गरीबी दूर करने के लिए लुई फिलिप कुछ कर नहीं रहे। तो यहाँ पर फिर से जो है एक बार क्या होता है भाई, फिर से जो यहाँ पर विद्रोह होता है और यहाँ पे आप देखोगे 1848 में लुई फिलिप डर के मारे भाग जाता है, मतलब ये भाग जाता है, देश को छोड़ के भाग जाता है क्योंकि संभाल नहीं पाता सत्ता को। और फाइनली यहाँ पे क्या होता है, फाइनली यहाँ पर 1848 में फ्रांस जो होता है एक गणतंत्र देश के रूप में उभर के सामने आता है, ठीक है। तो 1848 का साल एक ऐसा ही बुरा साल था भाई, भोजन की कमी और बढ़ती बेरोजगारी के कारण, एक तो भोजन की कमी थी भाई, फसल खराब हो गई थी, है ना, और बेरोजगारी बहुत ज्यादा थी, लोग सड़कों पर आ गए। विद्रोह इतना जबरदस्त था कि लुई फिलिप जो है वहां से डर की वजह से भाग गया कि भैया ये हमको मार डालेंगे लोग।
फिर से क्या होता है भाई, एक नेशनल असेंबली ने प्रजातंत्र की घोषणा कर दी और 21 साल से ऊपर के उम्र के सभी वयस्क पुरुषों को जो है मताधिकार दे दिया। लोगों को काम के अधिकार की घोषणा कर दी, राइट टू वर्क। रोजगार मुहैया कराने के लिए जो है राष्ट्रीय कार्यशाला बनाएंगे। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पर जो है जैसे यहाँ पर लुई फिलिप भाग जाता है तो इनकी जो राष्ट्रीय असेंबली जो होती है एक प्रजातंत्र की जो है घोषणा कर देती है। जितने भी 21 या 21 वर्ष से ऊपर के जो लोग होते हैं उनको वोटिंग का अधिकार दिया जाता है। लेकिन याद रखना, महिलाओं को अभी भी अधिकार नहीं दिया गया, महिलाएं अभी भी अपने अधिकार से वंचित है, इनको अधिकार नहीं दिया गया, है ना। और यहाँ पे क्या क्या कदम उठाए गए, तो यहाँ पर रोजगार मुहैया करवाने के लिए, काम धंधा देने के लिए यहाँ पर कई सारी कार्यशालाएं बनाएंगी जहां पर लोगों को काम सिखाया जाएगा, स्किल उनकी इंप्रूव करी जाएगी, है ना। यहाँ पर एक वो भी इनका नियम कानून जो होते हैं ऐसा ना, राइट टू वर्क, अधिकार की घोषणा, काम के अधिकार की घोषणा की गई कि सभी को जो है काम करने का अधिकार है। ये सारी चीजें हुई, है ना। अब यहाँ पर थोड़ा सा बात कर लेते हैं किसकी भाई, देखो फ्रांस में सब चल रहा था। अब फ्रांस में सब चल रहा था तो बीच में एक केस और आता है जिसे हम बोलते हैं सिलेसिया के केस, है ना। सिलेसिया का केस क्या है भाई, सिलेसिया का केस एक बहुत ही महत्वपूर्ण केस है, बुनकरों का केस है। अब हम बात करें सिलेसिया का केस की बात करें तो बुनकरों का केस है, और सिलेसिया है कहां पर, तो ये पोलैंड में, पोलैंड में ही है ये सिलेसिया नाम की जगह। यहां पर बुनकरों का जो विद्रोह हुआ था, आपकी बुक में दे रखा है, कभी कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, 1845 में हुआ था 4 जून को। और ये बुनकरों ने क्या किया था, तो होता यह था कि भाई बुनकर जो थे, ये क्या, बुनकर का मतलब होता है कपड़े का बुनना। अब ये जो है कपड़े बुन के या फिर आप बोल सकते हो इनका काम करते थे, कपड़े बुनाई का काम करते थे, और इनको जो है बाकी बहुत कम पगार मिला करती थी, है ना। और ठेकेदार जो होते थे ये इनसे इन्हें इन्हें मतलब काम दिया करते थे और उसके बदले में इन्हें मजदूरी बहुत कम मिलती थी। और ऊपर से क्या था, ऊपर से ये सारी सिचुएशन चल रही थी भाई, भुखमरी की सिचुएशन थी, बेरोजगारी बहुत ज्यादा थी, तो इन्हें बहुत कम पैसे मिला करते थे। उसकी वजह से जो है ये जो बुनकर थे इन्होंने विद्रोह कर दिया, है ना। ये जो थे ये बड़े बड़े ठेकेदारों के घर के अंदर घुस गए, उनके दरवाजे वगैरह तोड़ दिए, ठेकेदार भागते हुए भैया पहुंचे लोगों के पास, लोगों ने हेल्प करने से मना कर दिया। फिर बाद में देखा जाता है ठेकेदार जो होते हैं ये ग्यारह मजदूरों को जो है मार देते हैं, है ना। तो इस इस घटना को क्या बोल दिया जाता है, सिलेसिया की घटना बोल दिया जाता है। और ये घटना ये बेसिकली ये बताती है कि उस टाइम पर सिचुएशन क्या थी। तो ये घटना कभी कभी पूछ ली जाती है, क्वेश्चन आपसे एक एग्जाम पूछ लिया जाएगा कि सिलेसिया के जो बुनकर थे, ये जो विद्रोह हुआ था इनका वो कब हुआ था। तो डेट और तारीख याद रखनी है आपको, तारीख याद रखनी है आपको और आपको साल याद रखना है, अठारह सौ पैंतालीस चार जून है। उन्होंने उसकी हवेली को नष्ट कर दिया और उस, उस भंडागृह को जो है तोड़ फोड़ के जहां पर सारा कपड़ा रखा गया था। ठेकेदार ने सेना बुला ली और झगड़े में ग्यारह बुनकर जो है मारे गए, है ना। तो इस केस को हम क्या बोल देते हैं, सिलेसिया का केस बोल देते हैं। बेरोजगारी और गरीबी के कारण जो है यूरोप भर में श्रमिकों द्वारा जो है ऐसे कई विरोध हुए। तो यहाँ पर जो श्रमिकों के द्वारा जो विरोध हो रहे थे उसका एक बहुत अच्छा सा उदाहरण ये देखने को मिलता है। तो ये आपको पता होना चाहिए इसके बारे में, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर ग्यारह मजदूर जो है मारे गए। तो यहाँ पर ये बेसिकली क्या दर्शा रहा है यहाँ पर कि उस टाइम पर बेरोजगारी और गरीबी किस चरम सीमा तक पहुंच गई थी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं क्रांति के युग की। अब इस क्रांति के युग में आप देखोगे, अब देखो हमने ग्रीस को आजाद करवा लिया, हमने जो फाइनली फ्रांस जो था वो भी एक गणतंत्र बन चुका है अठारह सौ अड़तालीस में फाइनली, अब कुछ नहीं होगा फ्रांस में, सबको आजाद करवा लिया। अब आप देखोगे धीरे धीरे कि दूसरे जो लोग हैं, लाइक अब देखोगे इटली आजाद होगा, है ना, आप देखोगे आप यहां पर जर्मनी आजाद होगा, और भी कई सारे देश जो है वो आजाद होंगे, है ना। अब यहां पर उदारवादियों की क्रांति जो है शुरू हो जाएगी।
और इसकी नेतृत्व कौन कर रहा था? इन उदारवादियों की क्रांति को कौन संभाल रहा था? तो मैंने पहले ही बताया आपको, मध्यम वर्ग के जो लोग थे वो इन क्रांतियों को जो है संभाल रहे थे। अब देखोगे आप, Germany, Italy, Poland, Austro Hungarian साम्राज्य, ये सब जो है क्या होंगे? ये सब जो है राष्ट्र घोषित कर दिए जाएँगे। और आज के टाइम पर ये सारे ही क्या है? सारे एक राज्य हैं, है ना? जैसे मैं बात करूँ राष्ट्रीय एकीकरण और संविधान की मांग शुरू, यहाँ पर बेसिकली क्या शुरू हो गया, इनमें जो देश में लोग रह रहे थे तो फ्रांस की तर्ज पर ये लोग क्या कर रहे थे भाई, राष्ट्र की एकीकरण की मांग कर रहे थे। भाई जो जो राज्य है, ये जो अलग अलग साम्राज्यों में बटा हुआ है और इन अलग अलग साम्राज्यों को राजा जो चला रहे हैं, इन सबको खत्म किया जाए और एक राष्ट्र का निर्माण किया जाए, है। और उस राष्ट्र में क्या होना चाहिए, उस राष्ट्र में संविधान भी होना चाहिए, संविधान जो उस देश को चलाएगा। तो आज का हमारा जो मॉडर्न दुनिया, जो आधुनिक दुनिया है, वो ऐसी तो चल रही है हमारी, है ना। एक कहने का मतलब क्या है, एक संसदीय प्रणाली की मांग हो रही थी, एक संसद होनी चाहिए भाई, उसमें जो लोग जाएँगे वो लोग चुनकर, आम लोग चुनकर भेजेंगे और वही जो लोग हैं वो निर्णय लेंगे देश के लोगों के बारे में, ठीक है। राजा वाजा सब हटाओ। तो पहला हम केस देख लेते हैं जर्मनी का, है ना। जर्मनी में क्या हुआ, तो देखो जर्मनी में लोगों ने कुछ कोशिश की। जर्मनी के जो कुछ मध्यम वर्ग के लोग थे जिन्होंने कुछ अच्छा खासा पैसा कमा लिया था, ये क्या करते हैं भाई, तो मध्यम वर्ग के जैसे लोग थे, पेशेवर के जो लोग थे, व्यापारी थे, धनी कलाकार जो थे, इन्होंने सकल जर्मी जर्मन असेंबली की घोषणा की। भैया होता है ना कि भैया अपने आपके बगल वाले की तरक्की हो रही होती है तो खुद की तरक्की होने का तो मन करता है ना, तो ये फ्रांस को देख रहे थे बेचारे, और तो फ्रांस की देखा देखी में जो जर्मनी का, जर्मनी मतलब उनतालीस राज्यों की बात कर रहा हूं मैं, और ये पहले जर्मनी नहीं था। तो यहां पर जो लोग होते हैं, मध्यम वर्ग के लोग होते हैं, जो पेशेवर से व्यापारी होते हैं, धनी कलाकार होते हैं, ये क्या करते हैं, ये खुद की जो है एक सकल जर्मन असेंबली की घोषणा कर देते हैं। जैसे फ्रांस में हुई थी ना, फ्रांस में जनरल असेंबली जो हुई थी, वैसी नेशनल असेंबली जो हुई थी, वैसी जर्मनी में जो है जर्मन असेंबली की जो है घोषणा कर देते हैं। और यहां पर होता क्या है भाई, 18 मई 1848 को जो है एक 831 चुने हुए लोग जो है जाते हैं यहां पर, है ना, 831 लोग जो है चुने हुए लोग जाते हैं। मतलब ये इन लोगों को किसने चुना था, इन लोगों को जो है सक्रिय नागरिकों ने चुना था। और ये बोलते हैं कि ये जर्मन राष्ट्र का जो है संविधान तैयार कर लेते हैं। जर्मन राष्ट्र जो है अब क्या होगा, अब जो है यहां पर संवैधानिक राजतंत्र की जो व्यवस्था की जाएगी, संवैधानिक राजतंत्र, संवैधानिक राजतंत्र। ये क्या होता है भाई कि ये राजा तो होगा, लेकिन राजा जो होगा वो किसके हिसाब से चलेगा, संविधान के हिसाब से चलेगा। अब यहां पे क्या हुआ देखो, 1848 में भी फ्रांस आजाद हुआ है। अब उसकी देखा देखी में इनको भी मन करा भाई, तो इनके जो मध्यम वर्ग के लोग थे इन्होंने क्या किया, इन्होंने 831 लोग चुनकर भेज दिए और 831 लोगों की जो है एक जर्मन जर्मन असेंबली बना दी। अब यहां पे क्या हुआ भाई, राजा कौन थे, राजा उस टाइम पे थे फ्रेडरिक विलियम प्रथम। तो फ्रेडरिक विलियम प्रथम को अच्छा नहीं लगा भाई कि भाई ये क्या है भाई, और ये सब जो है यहां पर सेंट पॉल चर्च के पास पहुंच जाते हैं और बोलते हैं राजा से, राजा के सामने यहां पर एक प्रस्ताव रखते हैं कि राजा जी आज के बाद जो है आप संविधान के हिसाब से चलोगे और राजा तो रहोगे आप, राजा रहोगे, कोई नो डाउट राजा रहोगे, लेकिन आपको जो हमारे हिसाब से चलना पड़ेगा, आपको संविधान के हिसाब से चलना पड़ेगा। अब यहां पर भैया राजा एकदम बौखला जाते हैं भाई कि ये क्या बात है, ये क्या बात है भाई।
ऐसे कैसे मतलब कर दोगे तुम, ऐसे कैसे हटा सकते हो हमें? तो होता है ना कि राजा वाली भावना, भाई कोई भाई हजारों सालों से रूल कर रहा है वहां पर, राजा रजवाड़ों का रूल चल रहा है वहां पर, और तुम जाके एकदम से बोलो कि तुम हटो यहां से गद्दी से, या तुम सिर्फ दिखावटी राजा हो, बाकी सब हम संभालेंगे, तो कैसा लगेगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे हुआ क्या, देखो हुआ ये कि इनके विद्रोह को जो है दबा दिया गया, इनको जो है ये जर्मन सकल असेंबली जो थी इसको बर्खास्त कर दिया गया, क्योंकि इनके पास किसी का सपोर्ट नहीं था। इस असेंबली को जो है बिल्कुल बर्खास्त कर दिया जाता है। इसको राजा जो होते हैं वो दूसरे राजा राजाओं से सांठ गांठ करके जो है इस असेंबली को जो है बिल्कुल बर्खास्त करवा देते हैं। इनकी सेना आ जाती है राजा की और इस असेंबली को जो है बिल्कुल बर्खास्त कर दिया जाता है, बिल्कुल हटा दिया जाता है। तो ये जो कोशिश थी इनकी 1848 में ये नाकामयाब हुई। अच्छा, अब जब ये कोशिश नाकामयाब हुई तो यहां पर हुआ क्या, यहां पर अब जो राजा थे, यानी कि जो राजा मतलब जो रूढ़वादी लोग थे, इन्होंने खुद सोचा कि एक बात बताओ कि हम क्या कर रहे हैं, अभी तक हो क्या रहा है। अभी तक आप देखोगे फ्रांसीसी क्रांति से अब तक तो यहाँ पे दो चीजें हो रही हैं, विद्रोह हो रहा है उसको दबा दिया जा रहा है, फिर विद्रोह हो जाता है उसको दबा दिया जाता है। एक ये कुचक्र बन चुका है इस चीज का, मतलब हम अगर इन्हें दबा भी देंगे फिर से उठ खड़े होंगे, फायदा क्या है। तो यहां पर अब यहां पर जो रूढ़वादी लोग हैं ये खुद सोचेंगे, होता है ना कि मूवी चल रही होती है कि जो विलन होता है एंड में, मूवी के एंड में अच्छा बन जाता है, विलन जो होता है अच्छा बन जाता है, ऐसा बहुत सारी मूवीज देखी होंगी आपने। तो यहाँ पर जो विलन था यानी कि रूढ़वादी लोग थे, ये अच्छा बन गए। ये आप क्या करेंगे, ये बोलेंगे कि देखो जो डिमांड है ना इनकी, उदारवादियों की डिमांड क्या है, एक राष्ट्र होना चाहिए, एक राष्ट्र होना चाहिए, है ना, राष्ट्रवाद की भावना होनी चाहिए, राष्ट्रवाद की भावना होनी चाहिए। ये सब जो है हम खुद ना करें, अगर हमने सब खुद ही कर दिया, अगर हमने उदारवादियों की मांग खुद ही पूरी कर दी तो हम इनकी नजरों में हीरो बन जाएंगे भाई। अगर हमने नहीं पूरी की तो एक ना एक दिन जैसे लुई सोलहवें को मार दिया था वैसे हमको मार दिया जाएगा। तो एक काम करते हैं, जो इनकी डिमांड है इनको मान लेते हैं, क्या दिक्कत है, हमारी इज्जत तो कम से कम बनी रहेगी, है ना। तो फाइनली क्या होता है यहाँ पर, फाइनली रूढ़वादी जो लोग होते हैं ये क्या करते हैं, ये एकीकरण का, ये एकीकरण का जो है दामोदर उठाते हैं। ये बोलते हैं कि अब हम जो है अपने राज्यों को एक करेंगे, है ना। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जर्मनी की। जर्मनी का एकीकरण कैसे हुआ, तो जर्मनी की हम बात करें तो जर्मन जो था पहले उनतालीस राज्यों का एक परिसंघ हुआ करता था, जिसको जो है नेपोलियन के द्वारा बनाया गया था, है ना। और जर्मनी का जो सबसे ताकतवर राज्य, उनतालीस राज्यों में सबसे ताकतवर राज्य जो था उसका नाम था प्रूशिया। आज ये जर्मनी है वैसा, सबसे ताकतवर राज्य था प्रूशिया। और इसका जो सीएम था वो था ऑटोमन बिस्मार्क। इसका जो चांसलर था भाई, इसका पूरी हम बात करें प्रूशिया का चांसलर जो था उसका नाम था ऑटोमन बिस्मार्क। और किंग विलियम प्रथम जो थे इसके राजा थे। अब यहां पे होता क्या है, ओटोमन बिस्मार्क को जो है यहां पर जिम्मेदारी दी जाती है कि तुम पूरे उनतालीस राज्यों को एक करवाओगे। और इन उनतालीस राज्यों की हम बात करें, इस पर अलग अलग जो साम्राज्य है उनका राज था। जैसे ऑस्ट्रिया का जो हैब्सबर्ग एम्पायर है, कुछ हिस्सा फ्रांस के पास था, कुछ हिस्सा डेनमार्क के पास था। तो यहां पर जो ऑटोमन बिस्मार्क होते हैं, जो कि प्रूशिया के चांसलर होते हैं भाई, है ना, ये क्या करते हैं भाई, ये सात साल तक, ये सात साल तक जो है युद्ध लड़ते हैं, है ना, रक्त और लोह की नीति अपनाते हैं ये कि भैया लड़ाई तो करनी पड़ेगी, खून खराबा भी होगा। तो सात साल तक जो है ये तीन देशों के साथ युद्ध लड़ते हैं भाई, ऑस्ट्रिया, डेनमार्क और फ्रांस।
सेडॉन में आखिरी युद्ध होता है फ्रांस के साथ में, और फ्रांस की हार के साथ क्या होता है भाई, जर्मनी का एकीकरण हो जाता है, क्योंकि इन उनतालीस राज्यों में कुछ हिस्सा फ्रांस का होता है, कुछ हिस्सा डेनमार्क का होता है, कुछ हिस्सा यहाँ पर ऑस्ट्रिया का होता है। तो इन सबसे युद्ध तो करना ही पड़ेगा भाई, और युद्ध करके जो है ये क्या करवा देते हैं, उनतालीस राज्यों का एक संघ बना के जो है एक उनतालीस राज्यों को एक करके जो है ये जर्मनी राष्ट्र की जो है स्थापना करते हैं। और राजा विलियम प्रथम जो होते हैं, जो इनके राजा होते हैं, इन, इन राजा ने ही इन्हें ऑर्डर दिया था। जैसे हमारे सरदार, सरदार वल्लभ भाई पटेल को क्या बोलते हैं, भारत का ऑटोमन बिस्मार्क बोलते हैं। मैं से मैं तो नहीं मानता भाई, वो अलग है ये अलग है। क्यों बोलते हैं? क्योंकि उन्होंने हमारे भारत को एक करवाया था। तो वैसे जो है यहाँ पर ऑटोमन बिस्मार्क जो थे, इन्होंने जर्मनी को एक करवाया था, है ना। और फाइनली विलियम प्रथम जो होता है, इन्हें क्या कर दिया जाता है, इन्हें जो है <clears throat> फ्रैंकफर्ट की संधि होती है अठारह सौ इकहत्तर में, अठारह सौ इकहत्तर में फ्रैंकफर्ट की संधि होती है, उससे जो है यहाँ पर जर्मनी का क्या हो जाता है, एकीकरण हो जाता है। और यहाँ पर विलियम प्रथम जो होते हैं यहाँ के राजा बन जाते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इटली की। भाई इटली का भी बहुत अच्छा एकदम अलग ही सीन है इटली का। इटली के एक व्यक्ति थे महान, गुसीपे मजीनी इनका नाम था, गुसीपे मजीनी इनका नाम था, इनका बहुत बड़ा रोल रहा है। अब भाई गुसीपे मजीनी खुद मध्यम वर्ग से आते थे, ये आजाद तो नहीं करवा पाए इटली को, लेकिन इन्होंने एक बहुत बड़ी छाप छोड़ दी कहीं ना कहीं, किसके मन में, रूढ़वादियों के मन में। अब होता क्या था, थोड़ा जर्मनी को थोड़ा इटली को समझने की कोशिश करो। इटली जो था ना, तीन भागों में विभाजित था। देखो ये सात अलग अलग राज्यों में विभाजित था, जहां पर सात अलग अलग जो साम्राज्य वो, वो रूल कर रहे थे, सात भाग में विभाजित था। यहां पर अलग अलग साम्राज्य जो है वो रूल कर रहे थे, सात साम्राज्य नहीं थे, सात जगहों में जो है विभाजित था ये, है ना। हम बात करें इधर की, अगर मैं उत्तर की बात करूं, उत्तर की बात करूं तो यहां पर जो है ऑस्ट्रिया का हैब्सबर्ग साम्राज्य था। और अगर मैं बात करूं मिडिल की, बीच के भाग की बात करूं, यहां पर पोप जो है, पोप जो सबसे बड़े धर्मगुरु होते हैं, इनका रूल था। और अगर मैं दक्षिणी भाग की बात करूं तो यहां पर जो स्पेन का बुर्बो वंश है, ये फ्रांस का बुर्बो वंश नहीं था, स्पेन का बुर्बो वंश का जो है रूल था। जैसे यहां पर दो सिसिली, ये जो आपको टापू दिख रहे हैं, और ये नीचे वाला भाग जो है यहां पर, और एक साम्राज्य और था, ये वाला और ये वाला, जिसको हम बोलते थे सर्निया पिडमोंट। यहां पर जो इटालियन शासक है, मतलब जो इटालियन राजपरिवार के शासक है, उनका रूल था, ठीक है। तो इतने साम्राज्यों का जो है यहां पर रूल था। इटली की हम बात करें, और इटली को एक कैसे करना है, तो ये दारोदरार जो है, ये दामोदरार जो है किसने उठाया, तो ये दामोदरार जो है यहां पर जो इटालियन परिवार के जो विक्टर इमैनुअल द्वितीय जो थे, इन्होंने जो है इसके राजा थे सर्डिनिया पिडमोंट, सर्डिनिया पिडमोंट के जो है राजा थे, है ना। ये सर्डिनिया पिडमोंट जो था इटली का ही भाग था, इसके राजा थे, इटालियन राज परिवार से आते थे विक्टर इमैनुअल द्वितीय। इन्होंने जो है दामोदरार उठाया और इन्होंने अपने मंत्रियों को जो है जिम्मेदारी दी। समझ में आ गया, ठीक है। तो देखो यहां पर सर्डिनिया पिडमोंट पे जो है इटालियन राज परिवार का शासन था। और यहां पर हम बात करें इमैनुअल द्वितीय, विक्टर इमैनुअल द्वितीय इसके राजा थे। इन्होंने क्या किया भाई, इन्होंने मुख्यमंत्री, इनके मुख्यमंत्री थे काउंट कैवूर नाम था इनका, काउंट कैवूर नाम था। तो इन्हें जिम्मेदारी दी कि जाओ तुम उत्तरी भाग को जो है आजाद कराओ। उत्तरी, उत्तरी भाग किसके अंडर में था, तो ऑस्ट्रिया का जो हैब्सबर्ग साम्राज्य है इसके अंडर में था। तो ये मुख्यमंत्री काउंट कावूर की हम बात करें तो ये एक तरह के क्या थे भाई, ये एक तरह के कोई राष्ट्रवादी, बहुत बड़े राष्ट्रवादी नहीं थे। ये इन्हें फ्रेंच आती थी, इटालियन भी ठीक से नहीं आती थी, लेकिन हाँ ये राजा का सपोर्ट करते थे, है ना। तो इन्होंने क्या किया भाई, इन्होंने जो है, और फ्रांस का भी सपोर्ट था इनके पास में, तो फ्रांस ने इनकी मदद की उत्तरी भाग को आजाद करवाने में, है ना। तो आप देखोगे ये ये वाला जो भाग है, ऊपर वाला जो भाग है, ये आजाद कौन करवा देता है? काउंट कैपूर। अच्छा, मिडिल वाला जो भाग होता है, ये मिडिल वाला भाग किसके अंडर में था? पोप के अंडर में था। तो पोप खुद ही खुद अपने आप ही सरेंडर कर देते, भैया हमें लड़ाई दंगे नहीं करने, तुम खुद ले जाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो पोप से कोई लड़ाई करनी नहीं पड़ती। बात है दक्षिणी भाग की। दक्षिणी भाग को आजाद करवाने में सबसे बड़ा रोल किसका है? तो भाई ये है गुसीपी गैरीबाल्डी का। गैरीबाल्डी भी एक नाविक थे, वैसे इनका पेशे की बात करें तो पेशे से नाविक थे ये, और ये किसानों का बहुत ज्यादा सपोर्ट था इनको। तो किसानों की मदद करके तो दक्षिणी भाग में जहां पर स्पेन का बुर्बो वंश था उसको जो है आजाद करवाने में इनकी बहुत बड़ी भूमिका रही है। तो आप बोल सकते हो गुसीपी मजीनी, काउंट कबूर और गैरीबाल्डी, इन तीन का जो है बहुत बड़ा रोल रहा है इटली के एकीकरण में। और फाइनली आप देखोगे अठारह सौ इकसठ में जो है विक्टर इमैनुअल द्वितीय जो होते हैं इनको समग्र इटली का जो है राजा घोषित कर दिया जाता है और इटली जो है एक राष्ट्र के रूप में आता है। और यहां पर क्या होता है बेसिकली, उसके बाद यहां पर अलग-अलग कदम उठाए जाते हैं ताकि जो है यहां पर एक आधुनिकीकरण हो सके इटली का, है ना, जैसे उदारवादी लोग चाहते थे वैसा हो सके, तो ऐसे कदम उठाए जाते हैं यहाँ पर। तो फाइनली हमने जर्मनी को आजाद करवा दिया और इटली को भी जो है हमने आजाद करवा दिया। अब बात कर लेते हैं हम ब्रिटेन की। अब ब्रिटेन की हम बात करें तो ब्रिटेन का अजीबोगरीब कहानी, ऐसा क्यों बोला जा रहा है? हम ये क्यों नहीं बोल रहे ब्रिटेन का एकीकरण, ब्रिटेन की अजीबोगरीब कहानी क्यों बोल रहे हैं, है ना? तो देखो ब्रिटेन की कहानी थोड़ी अलग है। ब्रिटेन जो था, ब्रिटेन के आसपास के जो टापू थे, तो यहां पर अलग-अलग जाति समूह के लोग रहते थे, इनकी अलग-अलग संस्कृति थी। समझ में आ गया? जैसे कि इंग्लिश नाम की, वेल्स, स्कॉटिश, आयरिश, तो ये अलग-अलग जाति समूह के लोग रहते थे। और इन जाति समूहों में सबसे ताकतवर और सबसे समृद्ध जो जाति समूह था वो था इंग्लिश, जो इंग्लैंड में रहते थे, जिन्होंने हम पर रूल किया। इन्हें ही आप ब्रिटिशर्स बोलते हो, इन्होंने ही हम पर राज किया था। भाई छोटा सा है, दिखता भी नहीं है मैप में, और इसने आधी से ज्यादा दुनिया पर राज किया है। अब यहां पर हम बात करें तो इंग्लिश जो था ये सबसे ताकतवर जाति समूह था। अब इंग्लिश की हम बात करें तो यहां पर हुआ क्या था, तो सोलह सौ अट्ठासी में, सोलह सौ अट्ठासी में जो इंग्लैंड था, यानी कि जो इंग्लैंड था यहां पर रानी थी, तो यहां की जो पार्लियामेंट थी, यहां का जो संसद था, वो ज्यादा ताकतवर हो जाता है और पार्लियामेंट के हाथ में ताकत आ जाती है सोलह सौ अट्ठासी में। और फाइनली होता क्या है भाई, फाइनली जो बाकी के जाति समूह होते हैं इनको ये अपने आप में समाने की कोशिश करते हैं कि भैया हम जो है इनको आपस में सब पूरा मिला लेंगे, हम पूरा मिला लेंगे इनको, है ना। तो इंग्लिश और वेल्स, वेल्स तो पहले ही इनके अंडर में आ जाता है। सत्रह सौ सात में क्या होता है, सत्रह सौ सात में इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच में जो है एक यूनियन एक्ट पास होता है, जिससे क्या होता है, जिससे स्कॉटलैंड जो होता है, स्कॉट जो होते हैं वो इंग्लिश का ही हिस्सा बन जाते हैं। और इसको हम मिला के क्या बनाते हैं, तो हम स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स को मिला के हम ग्रेट ब्रिटेन की जो है स्थापना करते हैं। अब तक क्या था, अब तक जो है स्कॉटलैंड, अब तक जो है इंग्लैंड और वेल्स के साथ में, है ना। अब इस, अब यहां पर उन्होंने स्कॉटलैंड को भी अपने आप में जोड़ लिया, और स्कॉटलैंड को जोड़ने से क्या बन गया, ये ग्रेट ब्रिटेन बन गया। अब से क्या होगा, अब यहां ये याद रखना कि सत्रह सौ सात ये डेट याद रखना, और ये कौन सा एक्ट पास हुआ था, यूनियन एक्ट। अब इससे होगा क्या, इससे होगा ये कि जो स्कॉटिश लोग हैं इन्हें भी इनकी संस्कृति को जो है एक्सेप्ट करना पड़ेगा इंग्लिश की।
अब ये इंग्लिश भाषा ही बोलेंगे इधर, स्कॉटिश भाषा नहीं बोलेंगे, तो ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा इन्हें, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, देखो अब यहां पर बचे कौन, बचा कौन, आयरिश, जो आयरलैंड में रहते थे। आयरलैंड में थोड़ी कहानी अलग थी, यहां पर कोई विद्रोह नहीं हुआ, लेकिन आयरलैंड में दो तरह के लोग रहते थे। तो आपको पता होना चाहिए ईसाई धर्म में दो तरह के लोग होते हैं, एक तो होते हैं प्रोटेस्टेंट और दूसरे होते हैं कैथोलिक्स। जैसे अलग अलग सेक्ट होते हैं, जैसे मुसलमानों में सिया सुन्नी होते हैं, जैनों में दिगंबर पीताम्बर होते हैं। तो ऐसे करके आयरिश जो क्रिश्चियनिटी थी, बेसिकली क्रिश्चियनिटी में दो तरह के सेक्ट होते हैं, प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक। जो प्रोटेस्टेंट थे वो संख्या में ज्यादा थे और इन्हें जो है ये संख्या में कम थे थोड़े से, प्रोटेस्टेंट संख्या में कम थे, लेकिन इनको जो है इंग्लिश का जो है सपोर्ट था। संख्या में ये कम थे, ज्यादा ये थे, लेकिन इनके पास जो है किसका सपोर्ट था, इंग्लिश का। ये चाहते थे कि इंग्लिश जो है इन्हें शामिल कर ले अपने में, लेकिन जो कैथोलिक थे ये इसके फेवर में नहीं थे कि भैया हम जो है इंग्लिश जो जाति समूह है इसमें शामिल नहीं होंगे। तो यहां पर एक वॉल्फ टोन करके एक लीडर थे, एक जो वॉल्फ टोन बेसिकली पादरी थे, इनके अंडर में जो है बेसिकली यहाँ पर रिवॉल्ट होता है, लेकिन इस रिवॉल्ट को जो है दबा दिया जाता है। और फाइनली क्या होता है, फाइनली जो आयरलैंड जो होता है, फाइनली आयरलैंड को यहां पर इंग्लिश में जोड़ लिया जाता है। अब देखो क्या हुआ, अब यहां पर स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स और जो नॉर्दर्न आयरलैंड, आयरलैंड में कौन सा आयरलैंड, आयरलैंड में भी नॉर्दर्न आयरलैंड जो है, उत्तरी आयरलैंड जो है, इसको मिलाकर यहाँ पे क्या बनता है, यूनाइटेड किंगडम बनता है। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, है ना। ग्रेट ब्रिटेन क्या है, Scotland plus England plus Wales, और यहां पर जैसे ही इसमें नॉर्दर्न आयरलैंड जोड़ दिया हमने तो ये क्या बन गया, यूनाइटेड किंगडम। और सुनो, अब इसमें जब आयरलैंड को हम जोड़ देंगे, पूरा जो बचा कुछ आयरलैंड है, है ना, जो रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड है, इसको हम जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा, तो ये ब्रिटिश आइल्स बन जाएगा। तो ऐसे करके क्या हुआ, ऐसे करके इंग्लिश जो सबसे ताकतवर एक जाति समूह था उसने सबको आपस में जोड़ लिया और द ग्रेट ब्रिटेन की जो यहाँ पर स्थापना की, है ना, ग्रेट ब्रिटेन बोल रहे हैं यहाँ पर यूनाइटेड किंगडम की जो है स्थापना की। तो ये बेसिकली केस था किसका, ब्रिटेन का अजीबोगरीब केस, क्योंकि यहां पर कोई युद्ध वगैरह नहीं हुआ और ये एक बहुत लंबा प्रोसेस था। देखो ना, सोलह सौ अठारह से शुरू हुआ, फिर सत्रह सौ सात में ये हुआ, है ना, और फिर बाद में अठारह सौ एक में जाके जो है यहाँ पर ये आयरिश यहाँ पर शामिल हुआ है, अठारह सौ एक में जाके सौ साल लग गए। तो ये काफी लंबा प्रोसेस था और इसका अजीबोगरीब केस इसलिए बोला जा रहा है। समझ में आ गया? चलिए अब बात कर लेते हैं, देखो ये सबने सबको आजाद करवा दिया, अब बात कर लेते हैं किसकी भाई, राष्ट्र की कल्पना की। तो देखो राष्ट्र की कल्पना की हम बात करें तो यहां पर हम बोला जाता है कि जब आप किसी भी राष्ट्र की कल्पना करते हो ना तो उसे एक महिला रूपक के रूप में देखते हो। जैसे हम बात करें भारत की, तो जैसे हम बोलते हैं ना भारत माता की जय, है ना, बोलते हैं ना भारत माता की जय। तो भारत माता अगर आप देखो एक इमेजिन कर सकते हो भारत माता को, रियल में नहीं है वो, सिर्फ एक लेडीज का फिगर है, एक महिला का रूपक है वो। एक काइंड ऑफ एक रेस्पेक्ट देने के लिए हम महिला के रूप में जो है यहाँ पर थोड़ा इमेजिन करते हैं। जैसे बोलते हैं ना कानून अंधा है, तो कानून की जो देवी है उनकी आंखों में पट्टी बंधी हुई है। तो ऐसे ही जो है यहाँ पर अलग अलग जो है एक रूपक बनाए गए, इसे इंग्लिश में हम बोलते हैं एलेगरी। जैसे हम बात करें जर्मनी की, तो जर्मनी की आप देख सकते हो जर्मेनिया। बात करें हम फ्रांस की तो फ्रांस की कौन थे? मैरियाना थी, ठीक है। तो ये सब क्या थी? एलिगरी थी। इससे हम जो है राष्ट्र की अपनी कल्पना करते हैं। तो अगर आप देखोगे ये जो पूरा इनका जो वस्त्र है, जो भी इन्होंने हथियार वगैरह ले रखे हैं, झंडा ले रखे हैं, इन सबका जो है कुछ ना कुछ मतलब है, है ना। जैसे आप देखोगे टूटी हुई बेड़ियां, जो आप टूटी हुई बेड़ियां देख रहे हो, ये देखो ये जो टूटी हुई बेड़ियां रखी हुई है नीचे, इसका मतलब क्या है भाई? आजादी, है ना। जैसे आप देखोगे बाज छाप कवच, तो ये बाज छाप कवच है इनका, देखोगे इधर ये बाज छाप कवच है इनका, तो इसका मतलब क्या है भाई? जर्मन साम्राज्य का, का जो की जो प्रतीक शक्ति जो है उसका उसका ये एक साइन है ये, है ना। ये बतून की जो पत्तियां देख रहे हो ये देखो, है ना, इसका क्या मतलब है? तो ये एग्जाम में आ जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ जाती है। तो ये बहादुरी का साइन है। तलवार किसका साइन है? तलवार उन्होंने पकड़ रखी है, तो तलवार जो है मुकाबले की तैयारी। तलवार पर लिपटी जो है जैतून की डाली है ना, तो यहाँ पर ये जो जैतून की डाली जो लिपटी हुई है, तो इसके क्या मतलब है? इसका मतलब है शांति की चाह। काला, लाल और सुनहरा तिरंगा, ये तिरंगा जो झंडा देख रहे हो आप, तो इसका क्या मतलब है? तो 1848 में उदारवादी राष्ट्रवादियों का झंडा, जिसे जर्मन राज्यों के ड्यूस के प्रतिबंधों को घोषित कर दिया गया, तो बेसिकली झंडा है इनका, जर्मनी का झंडा बोल सकते हो, है ना। उगते सूर्य की किरणें, तो सूर्य की जो पीछे उगती किरणें हैं, ये दिख रही है आपको पीछे, तो ये किसका प्रतीक है? एक नए युग के सूत्रपाल का, मतलब एक नए युग की जो शुरुआत हो चुकी है बेसिकली। तो ये सब था भाई यहाँ पर आ, किसके बारे में? राष्ट्र की कल्पना के बारे में, ठीक है ना। अब ये राष्ट्र टॉपिक बचा हुआ है आपका, एक है भाई राष्ट्रवाद और साम्राज्यवाद। साम्राज्यवाद या फिर विस्तारवाद बोल सकते हो। तो देखो राष्ट्रवाद तो आपको पता चल गया, साम्राज्यवाद क्या होता है? कि देखो साम्राज्यवाद का मतलब होता है कि जब आपके अंदर चाह बहुत बढ़ जाती है और अपने राज को आप बढ़ाना चाहते हो, उसको विस्तार करना चाहते हो। जैसे हम बात करें ब्रिटिश ब्रिटिश और फ्रांस सीसीओ की बात करें, इनके देश में राष्ट्रवाद तो था, लेकिन साथ ही साथ साम्राज्यवाद भी था। ये दूसरे राज्यों पर कब्जा करना चाहते थे, तभी तो भारत को गुलाम बना लिया, तभी तो वियतनाम को गुलाम बना लिया, है ना। अब इसी की चाह में यहां पर दिक्कत क्या होती है, बाल्कन में जो है संकट आ जाता है। बाल्कन कहां पर है? तो बाल्कन जो है बिल्कुल नीचे आप आओगे यूरोप के उत्तरी दक्षिणी भाग में, तो यहां पर बाल्कन राज्य है। बाल्कन एक जगह का नाम है जहां पर, ये कहां पर है? तो या कंफ्यूज मत होना, ये यूरोप में ही है, ये यूरोप में ही है। यूरोप के बारे में बात कर रहे हैं तो यूरोप की ही हम बात करेंगे ना। तो बाल्कन कहां पर है? बाल्कन यूरोप में ही है। बाल्कन एक क्षेत्र है जहां पर बहुत सारे देश हैं, छोटे छोटे देश, जैसे कि Romania, Bulgaria, Albania, Greece, Macedonia, Croatia. तो यहां पर क्या होगा, यहां पर जो है एक आप बोल सकते हो एक युद्ध का एक सेंटर बन जाएगा, एक केंद्र बन जाएगा एक। क्योंकि अगर राज्यों की हम बात करें, बात करें बाल्कन के राज्यों की हम बात करें जो कि यूरोप में थे, ये खनिजों से भरे हुए थे, संसाधनों से भरे हुए थे। और यहां पर भाई जो देखो खनिज और संसाधन जहां पर होंगे तो वहां पर डिमांड वैसे भी होगी। भाई अंग्रेजों ने हमें गुलाम क्यों बनाया? हमारे देश के पास खनिज थे, संसाधन थे। अफ्रीका को गुलाम क्यों बनाया? अफ्रीका में खनिज थे, संसाधन थे। तो ऐसे ही इस बाल्कन क्षेत्र में एक तो ऑटोमन साम्राज्य का राज था और बाल्कन क्षेत्र में भी कुछ राष्ट्रवादी गतिविधियां चल रही थी, वो भी अपने आप को आजाद करना चाहते थे, तो ये आपस में लड़ते रहते थे। और क्योंकि ऑटोमन साम्राज्य कमजोर हो गया था और दूसरी तरफ जो बड़ी बड़ी शक्तियां थी जैसे कि जर्मनी जो आजाद हो गई हैं, इटली, ब्रिटेन, रूस, फ्रांस, ये सब जो है उनकी नजरें जो है इस क्षेत्र पे गड़ी हुई थी। क्यों? क्योंकि यहां पर जो है प्रचुर मात्रा में जो है संसाधन थे।
अब इस पर कब्जा कौन करेगा, है ना? तो यह जो साम्राज्य की, साम्राज्यवाद की जो भावना है, इंपेरियलिज्म की जो भावना है, ये क्या करवाएगी? ये प्रथम विश्व युद्ध करवाएगी, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट, जो कि 1914 से 18 तक चला। अब ये क्यों हुआ, इसकी अलग हमें एक वीडियो बना देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको वर्ल्ड वॉर वन के बारे में जानना है, इसकी अलग कहानी है, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं यही कारण था कि जिसके कारण जो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हुआ था, पहला विश्व युद्ध हुआ था, ठीक है ना। तो ये कहानी थी भाई किसकी भाई, राष्ट्रवाद और साम्राज्यवाद की। तो भैया ये चैप्टर जो होता है यहाँ पर समाप्त हुआ। आई होप सारी जो चीजें आपको इस चैप्टर से रिलेटेड वो सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। डिटेल में चैप्टर पढ़ाया है मैंने, एक भी चीज नहीं छोड़ी है मैंने, जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो सारी चीजें मैंने आपको बता दी हैं, ठीक है ना। चले तो एंड करते हैं इस लेक्चर को, और अब हम मिलेंगे अगली क्लास में एक नए चैप्टर के वन शॉट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।